तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्वेश्चंस की, किस टाइप के क्वेश्चंस जो है डेयरी साइंस से बहुत ही इजी टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं और कुछ टफ टाइप के क्वेश्चन हम आगे पढ़ेंगे दो से तीन लेक्चर्स में, तो उसमें और भी क्वेश्चंस मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो यहाँ पे आप सबसे पहला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है, yellow colour of cow milk is due to, कि जो गाय का दूध होता है वो उसका जो पीला रंग है वो किसके कारण होता है। ये जो क्वेश्चन है ये आर आर बी एसओ में और I B P S A F O में दोनों में ये क्वेश्चंस पूछा हुआ है, मींस ये क्वेश्चंस रिपीट हुआ है, तो मैं भी आगे भी रिपीट हो सकता है। ठीक है, तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है कि येलो कलर जो है काउ के मिल्क का, जो गाय का दूध है उसमें येलो कलर क्यों होता है। ऑप्शंस दिए हैं protein, second fat, third lactose, D है कैरोटीन और ई है कार्बोहाइड्रेट। तो क्या इसका आंसर है? तो येलो कलर जो होता है वो किसकी वजह से होता है? वो होता है कैरोटीन की वजह से। किसकी वजह से? कैरोटीन की वजह से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो लाइट येलो कलर या येलो कलर जो होता है किसी भी चीज का, वेजिटेबल में भी देखो कि, कि गाजर का जो है येलो कलर किसकी वजह से होता है, तो कैरोटीन की वजह से होता है। तो यहाँ पे जो कैरोटीन येलो कलर किसकी वजह से होता है? कैरोटीन की वजह से येलो कलर होता है। ये क्या है? प्रोटीन है। ठीक है, तो गाय का दूध, तो अब इससे रिलेटेड क्या क्वेश्चंस बन सकता है एग्जाम में? क्वेश्चंस एग्जाम में बन, बन सकता है कि जो बफेलो का जो मिल्क है उसका जो कलर है वो व्हाइट होता है। बफेलो का मिल्क क्या है? व्हाइट कलर का होता है, तो वो किस वजह से होता है, ये क्वेश्चन बन सकता है। हमें स्टडी ऐसे ही करना है कि यहाँ पे येलो कलर काउ मिल्क का पूछा है तो बफेलो का जो व्हाइट कलर होता है वो किस वजह से होता है, ये पूछा जा सकता है। तो बफेलो का जो मिल्क का जो कलर व्हाइट होता है वो किसकी वजह से होता है? वो होता है कैसीन की वजह से। ठीक है, कैसीन भी क्या एक तरीके का प्रोटीन है। और जो गाय का दूध होता है उसमें ये याद रखना क्या होता है, गाय का दूध जो व्हाइट कलर होता है, क्यों? क्योंकि वहां पे अब्सेंट होता है या एब्सेंस ऑफ कैरोटीन, वहां पे कैरोटीन नहीं पाया जाता। ध्यान रखना, कैरोटीन नहीं पाया जाता गाय के दूध में। उसकी जगह पर क्या होता है? कैसीन प्रोटीन होता है, उसकी वजह से बफेलो का जो मिल्क होता है वो सफेद कलर का होता है, व्हाइट दिखाई देता है। क्लियर है? Okay. Now the next question क्या पूछा गया है, let down of milk, let down of milk is due to which hormone? किस हार्मोन की वजह से जो दूध है वो आना शुरू हो जाता है, ठीक है, एनिमल्स के अंदर या और किसी भी आ, के अंदर। तो ऑप्शंस क्या दिए हुए हैं? प्रोलैक्टिन, ऑक्सीटोसिन, एस्ट्रोजन, एंडोएस्ट्रोजन और मेलाटोनिन हार्मोन। तो ये ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो कौन सा ऐसा हार्मोन है जिसकी वजह से जो है मिल्क आना शुरू हो जाता है, let down होना शुरू हो जाता है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है ऑक्सीटोसिन।
क्या आंसर इसका? ऑक्सीटोसिन हार्मोन की वजह से दूध उतरना शुरू हो जाता है। कई बार क्या होता है, जो एनिमल्स होता है हमारा, किसी चीज की वजह से आ, क्या होता है, दूध देना बंद कर देता है। मतलब कि किसी, जैसे मान लो कि आप दूध निकालने गए और गाय या बफेलो जो है किसी चीज की वजह से डर गई, अचानक उसके अंदर डर किसी चीज की वजह से आ गया, तो वो अपना दूध एकदम से रोक देती है। तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन देने की वजह से वो दूध उतारना शुरू कर देती है, दूध देना शुरू कर देती है। तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन क्या होगा इसका आंसर। प्रोलैक्टिन क्या होता है? प्रोलैक्टिन जो होता है वो ऐसा हार्मोन होता है, ये जो पिट्यूटरी जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है हमारी, पिट्यूटरी ग्लैंड होती है उससे ये बनता है। पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर ये बनता है और पिट्यूटरी ग्लैंड जब इसकी एक्सेस मात्रा हो जाती है तो ये मेन जो होता है, मनुष्य जो होता है और जो मेन मेन होता है, मेन के अंदर मिल्क प्रोडक्शन शुरू कर देता है। या जो फीमेल होती है, वुमन होती है, उनमें अगर ये एक्सेस मात्रा में आ, बन जाता है तो क्या होता है, उसमें इनफर्टिलिटी आ जाती है। क्लियर है? एस्ट्रोजन हार्मोन ये सेक्स हार्मोन है, आप जानते हो, ये डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है या रिप्रोडक्टिव सिस्टम के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। एंडोएस्ट्रोजन जो होता है इसी का पार्ट होता है, एंडोएस्ट्रोजन या एक्टोएस्ट्रोजन। मेलाटोनिन क्या होता है? मेलाटोनिन जो होता है ये हार्मोन बनता है पिनियल ग्लैंड में। पिनियल ग्लैंड कहां पाई जाती है? ब्रेन के अंदर। ठीक है, पिनियल ग्लैंड हमारे ब्रेन के अंदर होती है और ये क्या काम करता है, जो हमारे सोने और उठने की जो साइकिल होती है उसको कंट्रोल करता है। स्लीप और वेक, स्लीप और वेक मतलब सोने और उठने का जो हमारा साइकिल होता है उसको ये कंट्रोल करता है मेलाटोनिन हार्मोन। तो इसका आंसर क्या हो गया? ऑक्सीटोसिन। ये भी I B P S F O दो हज़ार बीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्लियर है? फिर पूछा गया the ratio of lactose, protein and ash in buffalo milk, कि जो भैंस का दूध होता है, बफेलो मिल्क होता है, उसके अंदर लैक्टोज, प्रोटीन और एस का क्या रेशियो है। देखो लैक्टोज ऑलमोस्ट फाइव पॉइंट फोर या फाइव पॉइंट फाइव के समथिंग होता है बफेलो मिल्क के अंदर। कितना होता है लैक्टोज? फाइव पॉइंट फाइव के समथिंग होता है। ठीक है, प्रोटीन की बात करूं तो लगभग थ्री पॉइंट सिक्स के आसपास होता है। एस की बात करूं तो लगभग पॉइंट एट के आसपास होता है बफेलो के अंदर। ठीक है, ये क्वांटिटी अगर आपको याद है तो आप रेशियो निकाल सकते हो। क्लियर है? अगर ये आपको क्वांटिटी याद है, लैक्टोज कितना होता है फाइव पॉइंट फाइव, three point six protein होता है और एस कितना होता है पॉइंट एट। पूरा डाटा भी हम डिस्कस करेंगे आगे। तो यहां से अगर आप निकालो इसको, इसको अगर मैं कैंसिल करूं, किससे, फोर से कैंसिल करूं तो यहां क्या आ जाएगा टू, यहां क्या आ जाएगा नाइन और यहां का आ जाएगा लगभग थर्टीन के आसपास। ठीक है, अगर मैं इसको एट थर्टी सिक्स और फिफ्टी फाइव मान लूं तो चार दूनी आठ, चार नवे की छत्तीस और तेरह चौक बावन, तो लगभग तेरह से कुछ ऊपर जा रहा है, तो तेरह पॉइंट कुछ फाइव या वन टू जो भी होगा, तो ये रेशियो हमारा मैच कर लीजिए।
रेशियो आप मैच कीजिए किसके साथ, ऑप्शन के साथ जा रहे हैं हम। तो सेकंड ऑप्शन है तेरह दशमलव तेरह अनुपात नौ अनुपात दो। तो सेकंड ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा क्या, तेरह अनुपात दो अनुपात नौ जो है लैक्टोज प्रोटीन और एस बफेलो मिल्क के अंदर इतना रेशियो में पाया जाता है। कैसे निकाला, तो आपको पहले क्वांटिटी पता होना चाहिए कि लैक्टोज कितना होता है, प्रोटीन कितना होता है, एस कितना होता है, तो उसके हिसाब से आप डिवाइड कर लो। टू से फोर से डिवाइड किया, टू टाइम गया, नाइन टाइम गया एंड लगभग थर्टीन टाइम ये जा रहा है। अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस क्या आ जाएगा हमारा, बी हमारा आंसर हो जाएगा। Clear. Milk sugar is called, ठीक है, दूध में जो शर्करा पाई जाती है उसको क्या कहा जाता है? सभी लोग अच्छे से जानते हैं कि दूध में जो शर्करा पाई जाती है उसको क्या कहते हैं, लैक्टोज कहा जाता है। ठीक है, सुक्रोज गन्ने की शुगर को, फ्रक्टोज जो है ग्रेप की शुगर को कहा जाता है। Then the amount of iron in is colostrum in comparison with milk. जो कोलेस्ट्रम होता है, कोलेस्ट्रम मतलब कि फर्स्ट मिल्क जो होता है आफ्टर काविंग, जो दो से तीन दिन का जो मिल्क होता है जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, खीस कह देते हैं। ठीक है, उसके अंदर आयरन का जो कंटेंट है वो एज कंपैरिजन मिल्क, जो मेच्योर मिल्क होता है, एक्चुअल मिल्क होता है, वो कितने टाइम्स ज्यादा होता है, तो लगभग टेन टू सेवनटीन टाइम्स जो है आयरन कंटेंट ज्यादा होता है। आपको पता है दूध के अंदर जो मिल्क होता है उसके अंदर आयरन जो है बहुत ही पुअर सोर्स होता है, मतलब आयरन जो है बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है, जबकि कोलेस्ट्रम के अंदर वो मिल्क से ten to seventeen times more पाया जाता है। तो याद रखना आयरन जो है वो पुअर सोर्स होता है, मिल्क जो है पुअर सोर्स होता है किसके लिए, आयरन के लिए, आयरन के लिए भी और विटामिन सी के लिए भी ये पुअर सोर्स होता है मिल्क। आयरन और विटामिन सी के लिए पुअर सोर्स होता है मिल्क। और मेजर सोर्स किसका होता है, कैल्शियम और विटामिन बी जो राइबोफ्लेविन जिसको हम बोलते हैं उसका ये मेजर सोर्स होता है। क्लियर है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए वाला। अब हम बात करते हैं यहाँ पे मिल्क की, what is milk. ठीक है, अब हमारा लेक्चर शुरू होता है यहाँ पे। अभी हमने क्वेश्चंस डिस्कस किए, क्वेश्चन से हमें आइडिया लगता है कि कहाँ से और किस सेक्शन से हमें पढ़ना है। जैसे कि येलो कलर का पूछा है तो हमें उसके आसपास की चीजें कवर करनी है। आसपास की चीजें क्या, येलो कलर काउ का काउ का पूछा है तो बफेलो को पूछा जा सकता है कि उसका व्हाइट कलर किसकी वजह से होता है। तो इस तरीके से हमें स्टडी करना है। तो हम लेक्चर शुरू करते हैं। पूछा है what is milk, milk क्या होता है, किसे हम दूध बोल देते हैं या मिल्क हमने आ, किसे बोला है। तो जो हेल्दी एनिमल होता है आफ्टर काविंग, ठीक है, काविंग मतलब कि it is a process of या एक्ट ऑफ पॉस्चरिंग बोल सकते हैं, या एक्ट ऑफ, या हम बोल सकते हैं प्रोसेस ऑफ बर्थ बोल सकते हैं, न्यू बॉर्न बेबी, बच्चा देने की जो प्रोसेस होती है उसको हम काविंग बोल देते हैं इन सेंस ऑफ बोवाइन में। बोवाइन मतलब जिसके अंदर कैटल और बफेलो आती है, काव और बफेलो आती है। ठीक है, तो काविंग के बाद, ठीक है, अगर जो हमारे एनिमल है वो अपना जो है बेबी बॉर्न कर लेती है, उसके तीन से पांच दिन के बाद जो हेल्दी एनिमल है वो जो दूध देते हैं, मतलब या वो उनका जो लैक्टियल सिक्रेशन होता है एकदम क्लीन फ्रेश होल जिसको हम बोल देते हैं, लैक्टियल सिक्रेशन होता है हेल्दी एनिमल से after three to five days के बाद उसको हम क्या बोल देते हैं, मिल्क। मीन्स सिंपल लैंग्वेज में समझिए कि जो मेमरी ग्लैंड एनिमल्स होते हैं, जिनके अंदर मेमरी ग्लैंड एनिमल्स होते हैं, तीन काविंग के बाद, बच्चा देने के तीन से पांच दिन के बाद जो लैक्टियल सिक्रेशन होता है, दूध जैसा पदार्थ होता है, उसको हम बोल देते हैं मिल्क। सिंपल सा क्या हो गया, it is the lacteal secretion of the mammary gland of animal. मतलब एनिमल की जो मेमरी ग्लैंड होती है उससे जो लैक्टियल सिक्रेशन, दूध जैसा पदार्थ निकलता है, उसको हम बोल देते हैं मिल्क। और मिल्क कब बोला जाता है, काविंग के, जो काविंग होता है, काविंग के तीन से पांच दिन के बाद, तीन से पांच दिन के बाद का जो मिल्क होता है या जो लैक्टियल सिक्रेशन होता है उसको हम मिल्क बोलते हैं। और three to four five days तक क्या होता है, थ्री टू फाइव डेज तक जो लैक्टियल सिक्रेशन होता है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोला जाता है कोलेस्ट्रम। ठीक है, थ्री टू फाइव डेज तक जो लैक्टियल सिक्रेशन होता है उसको कोलेस्ट्रम बोला जाता है या फर्स्ट मिल्क बोला जाता है। ठीक है, अब दोनों में डिफरेंस क्या है, तो याद रखना कोलेस्ट्रम जो होता है उसमें न्यूट्रिटिव फैक्ट्स या न्यूट्रिटिव वैल्यू ज्यादा होती है। मीन्स अगर इसमें हम कंपैरिजन करें कोलेस्ट्रम और मिल्क के अंदर, तो यहाँ पे सिर्फ लैक्टोज जो है वो कम होता है एज कंपेयर टू मिल्क। बाकी आप फैट देख लो, फैट हो गया, प्रोटीन हो गया, एस हो गया, मिनरल हो गया, सब कुछ यहाँ पे कोलेस्ट्रम के अंदर ज्यादा होता है, सिर्फ लैक्टोज कम होता है कोलेस्ट्रम के अंदर। और इसीलिए जो है उसको जो न्यू बॉर्न बेबी होता है उसको रिकमेंड किया जाता है कि इसको कोलेस्ट्रम पिलाओ। जैसे जो बच्चा होता है उसको उसका कोलेस्ट्रम या खीस ही पिलाया जाता है, क्यों? क्योंकि वो काफी हेल्दी होता है उनके लिए, क्यों? क्योंकि उसमें न्यूट्रिटिव वैल्यू ज्यादा होती है, इसलिए वो जो कोलेस्ट्रम होता है वो न्यूबॉर्न बेबी को पिलाया जाता है। ठीक है, न्यूबॉर्न बेबी मतलब मैं एनिमल्स की बात कर रहा हूँ। ठीक है, तो इसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू ज्यादा होती है कोलेस्ट्रम की एज कंपेयर टू मिल्क। ठीक, अभी हमने देखा आयरन भी कितना होता है, टेन टू सेवनटीन टाइम्स ज्यादा होता है, तो न्यूट्रिटिव वैल्यू ज्यादा होती है। तो समझ में आया मिल्क क्या होता है, वो ऐसा लैक्टियल सिक्रेशन जो हेल्दी एनिमल्स अपने काविंग के तीन से पांच दिन के बाद देना शुरू करता है, उसको हम बोल देते हैं मिल्क। क्लियर। Now जो properties of milk, properties milk की कई सारी प्रॉपर्टीज है, जैसे स्पेसिफिक ग्रेविटी हो गया, डेंसिटी हो गया, विस्कोसिटी हो गया, फ्रीजिंग पॉइंट हो गया, बॉइलिंग पॉइंट हो गया, पी एच हो गया, ये सारी चीजें। तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट दिया है specific gravity of milk. Milk की स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी होती है। अब सबसे पहली चीज दिमाग में आनी चाहिए स्पेसिफिक ग्रेविटी होता क्या है, इसको निकाला कैसे जाता है। ठीक है, तो स्पेसिफिक ग्रेविटी को ही, मतलब जो स्पेसिफिक ग्रेविटी हमने जिसको बोला है वो क्या होता है, वो एक उसी को ही क्या बोला जाता है, रिलेटिव डेंसिटी बोला जाता है। क्या बोला जाता है, स्पेसिफिक ग्रेविटी को ही रिलेटिव डेंसिटी बोला जाता है। और ये कैसे निकाला जाता है, तो जो दो क्वांटिटीज होती है, मतलब दो आ, कोई पदार्थ है उनका रेशियो जिनका डायमेंशन सेम हो, मतलब मैं बोल सकता हूं यहां पे quantity of substance, quantity of substance मतलब पदार्थ की मात्रा, और फोर डिग्री सेंटीग्रेड पर डेंसिटी ऑफ वाटर, चार डिग्री सेंटीग्रेड पर वाटर की डेंसिटी। तो हम जो स्पेसिफिक ग्रेविटी या रिलेटिव डेंसिटी अगर निकालते हैं तो उसको किससे कंपेयर करते हैं, वाटर से कंपेयर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हमने मान लो क्या निकाली है, स्पेसिफिक ग्रेविटी या रिलेटिव डेंसिटी निकाल रहे हैं हम मिल्क की, तो उसको हम डिवाइड कर देंगे वाटर की डेंसिटी से फोर डिग्री सेंटीग्रेड से, तो हमारी जो है मिल्क स्पेसिफिक ग्रेविटी निकल के आ जाएगी मिल्क की, ठीक है, क्वांटिटी ऑफ सब्सटेंस। तो यहाँ पे अब डेंसिटी ऑफ वाटर, वाटर की डेंसिटी कितनी होती है, ठीक है, वाटर की डेंसिटी कितनी होती है, तो nine nine point seven K G per metre cube, ये जो है वाटर की डेंसिटी होती है, ठीक है, क्योंकि हमें डेंसिटी से डिवाइड करना क्वांटिटी ऑफ सब्सटेंस, मतलब मिल्क की डेंसिटी को हम क्वांटिटी ऑफ वाटर की डेंसिटी से डिवाइड कर देते हैं, तो हमारा क्या आ जाएगा, स्पेसिफिक ग्रेविटी। क्लियर है। तो यहाँ पे देखो वाटर की डेंसिटी नौ सौ सत्तानवे केजी पर मीटर क्यूब है, और डेंसिटी ऑफ मिल्क, डेंसिटी क्या होता है, तो मास अपॉन में वॉल्यूम होता है। डेंसिटी क्या होता है, मास अपॉन में वॉल्यूम, सोइल साइंस के अंदर भी पढ़ते हैं बल्क डेंसिटी और पार्टिकल डेंसिटी, तो मास अपॉन में वॉल्यूम होता है, ठीक है। तो डेंसिटी ऑफ मिल्क देखो क्या होता है, one point zero two seven to one point zero three three K G per centimetre cube बीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर, ये मिल्क की डेंसिटी होती है, मास अपॉन वॉल्यूम से निकाली जाती है। तो zero point one point zero twenty seven to one point zero three three K G per centimetre cube. जब इसको हम नाइन नौ सौ सत्तानवे से डिवाइड कर देंगे तो हमारी जो स्पेसिफिक ग्रेविटी निकल के आती है मिल्क की कुछ इस तरीके से होती है, ठीक है, one point zero eighteen to one point zero thirty six cow की, एंड then buffalo की one point zero eighteen to one point zero thirty eight, ये स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है। क्लियर है। तो कैसे निकाला जाता है इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको जस्ट फैक्ट याद रखना है, बस मैंने बताया कि स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है उसी को हम रिलेटिव ग्रेविटी बोल रिलेटिव डेंसिटी बोलते हैं। और it is, ये क्या होता है, it is the ratio of two quantity with same dimension. Same dimension की दो क्वांटिटीज का जो रेशियो होता है उसको स्पेसिफिक ग्रेविटी कह देते हैं, ठीक है। और कैसे निकाला जाता है, इसको कंपेयर किया जाता है वाटर की डेंसिटी के साथ, और वाटर की डेंसिटी फोर डिग्री सेंटीग्रेड पर कितनी होती है, नौ सौ सत्तानवे केजी पर मीटर स्क्वायर। और स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी होती है वाटर की, अगर मैं बात करूं स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ वाटर की, तो वो होती है वन, एग्जैक्ट वन होती है। क्लियर। और इसी से हम कंपेयर करते हैं बाकी चीजें निकालने के लिए। तो काउ की जो स्पेसिफिक डेंसिटी कितनी हो गई, one point zero eighteen to one point zero thirty six, और बफेलो की स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी हो गई, one point zero eighteen to one point thirty eight. Density of cow milk कितना हो गया, या डेंसिटी ऑफ मिल्क क्या हो गया, one point zero twenty seven to one point zero three three K G per centimetre square at the twenty degree Celsius पर, टेम्परेचर के साथ कंपेयर किया। Cooling temperature before the transportation, transportation में भेजने से पहले मिल्क को जो है उसका जो टेम्परेचर है वो फोर डिग्री सेंटीग्रेड पर लाया जाता है। कितना, चार डिग्री सेंटीग्रेड पर लाया जाता है।
देखो होता क्या है, जैसे चिलिंग सेंटर की मैं बात करूंगा आगे, चिलिंग सेंटर्स होता है। चिलिंग सेंटर मतलब जैसे जो आ, मिल्क का जो प्लांट होता है वो एक डिस्टेंस होता है, एक डिस्टेंस पे होता है, ठीक है, एक डिस्टेंस पे होता है, मतलब कि वहां के आसपास के जितना भी रूरल एरिया है, ग्रामीण एरिया है, वहां से मिल्क को कलेक्ट करके उस पर वहां पर ले जाया जाता है, ठीक है। सभी जगह से कलेक्ट करके कहां ले जाया जाता है, उस प्लांट पर ले जाया जाता है, ठीक। अब इंडिया की जो कंडीशंस क्या है वो ट्रॉपिकल कंडीशन। ट्रॉपिकल कंडीशंस मतलब सीधी सी बात है, टेम्परेचर क्या होगा, ज्यादा होगा एम्बिएंट टेम्परेचर, है ना, क्योंकि हर गांव से हर जगह से तो टेम्परेचर को मेंटेन करके नहीं ले जाया जा सकता, नॉर्मल जो व्हीकल होता है वहां से ले जाया जाता है। तो उस सेंटर पे ले जाया जाता है, प्लांट पे ले जाया जाता है, वहां पे उस प्लांट को दिन में एक बार चार डिग्री सेंटीग्रेड पर लाया जाता है, ठीक है। उसके बाद वहां से उसको कंटेनर में भर के कहां भेज दिया जाता है, डेयरी सेंटर पे भेज दिया जाता है, जहां पर प्रोसेसिंग होती है, मिल्क से और भी प्रोडक्ट बनाए जाते हैं या जो है अन्य जो डेयरी सेंटर्स होते हैं वहां पर भेजा जाता है। तो भेजने से पहले, ट्रांसपोर्ट करने से पहले उस टेम्परेचर को फोर डिग्री सेंटीग्रेड पर लाया जाता है। आगे और उसके बारे में डिस्कस करेंगे। मिल्क जो है पुअर सोर्स होता है, जो मैं बता चुका हूं, विटामिन सी और आयरन का पुअर सोर्स होता है मिल्क। तो मेजर सोर्स किसका होता है, तो कैल्शियम और राइबोफ्लेविन, जिसको हम vitamin B two B two बोलते हैं, इसका मेजर सोर्स होता है। इसलिए बोला जाता है दूध पीजिए, दूध पीने से ताकत आएगी। क्यों? क्योंकि कैल्शियम से हड्डियां जो होती है, बोन जो होती है वो स्ट्रॉन्ग होती है। पी एच कितना होता है, तो six point five to six point seven होता है पच्चीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर। फ्रीजिंग पॉइंट वो पॉइंट जिसपे जो है मिल्क जो है जमना शुरू हो जाता है, तो minus point five five degree Celsius पर जो है मिल्क जो है जमना शुरू हो जाता है। किस पॉइंट पर मिल्क जो है उबलना शुरू हो जाता है, बॉइलिंग पॉइंट, तो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर वो उबलना शुरू हो जाता है। विस्कोसिटी क्या होती है? विस्कोसिटी होती है, विस्कोसिटी का मतलब होता है रेजिस्टेंस टू फ्लो, ठीक है, या फिर चेंज इन शेप में बोल सकता हूं इसको, क्या बोल सकता हूं, चेंज इन शेप में बोल सकता हूं। मीन्स जो मिल्क का जो हम बोल सकते हैं फ्लो, फ्लो जो होता है उसके अपोज में ये काम करता है। विस्कोसिटी का मतलब क्या होता है कि अगर आपका जो मिल्क है वो उसका जो फ्लो है उसके अपोज में काम करता है। Viscosity denotes opposition of flow, flow के अपोज में ये काम करता है, ठीक है। चेंज इन शेप, उसके शेप का जो चेंजेस एंड बोल सकते हैं रेजिस्टेंस टू फ्लो, मतलब जो फ्लो होगा, जो बहाव होगा उसके प्रतिरोधी का ये काम करता है विस्कोसिटी। तो विस्कोसिटी कितनी होती है, पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड पर टू सीपी, सीपी मतलब होता है सेंटीपॉइज। सेंटीपॉइज क्या है, एक सी जी एस यूनिट है, सी जी एस यूनिट है सेंटीपॉइज।
सेंटीपोइज क्या है, एक सी जी एस यूनिट है, और ये सी जी एस यूनिट किसके बराबर होती है, तो इसको अगर मैं बोलूं वन सेंटीपोइज इक्वल टू होता है one million one milli pascal second, और वन मिली पास्कल सेकेंड क्या हो जाता है, ten to the power minus pascal second. Convert कर सकते हैं यूनिट को। तो वन सेंटीपोज इक्वल टू होता है वन मिली पास्कल सेकेंड या equal to ten to the power minus three pascal second. Ten to the power minus three milli ही होता है, इसलिए या कन्वर्जन है ये तो आप जनरली याद रख सकते हैं। तो मिल्क की जो विस्कोसिटी कितनी होती है, तो टू सेंटीपोज होती है। टू सेंटीपोज किसके बराबर हो जाएगा, तो टू मिली पास्कल सेकेंड के बराबर हो जाएगा, और ten to the power minus six pascal second के बराबर हो जाएगा। तो ये आप याद रख सकते हैं। सरफेस टेंशन, सरफेस टेंशन कितना होता है मिल्क का, fifty dyne per centimetre at बीस डिग्री सेंटीग्रेड। बीस डिग्री सेंटीग्रेड पे फिफ्टी डाइन जो होता है सरफेस टेंशन होता है। सरफेस टेंशन क्या होता है, सिंपल सा समझ लीजिए, ठीक है। ये एक हमने क्या ले लिया, बीकर ले लिया, इसके अंदर हमने क्या भरा, लिक्विड, क्या भरा, लिक्विड भरा, मिल्क भरा, जो भी। और ये क्या है, इसकी सरफेस क्या है, ये हमने क्या भरा यहाँ पे, लिक्विड भरा, और ये लिक्विड की क्या है, सरफेस है। तो यहाँ पे देखो ये क्या है, ये तो लिक्विड के क्या होगा यहाँ पे मॉलिक्यूल्स, और यहाँ पे ऊपर क्या है, एयर के मॉलिक्यूल्स, और इनके बीच में ये क्या कर रहा है, ये सरफेस है, इनके बीच में क्या है, ये सरफेस है, सरफेस है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होते हैं, सरफेस पर क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं। जैसे एक मॉलिक्यूल्स है, एक मॉलिक्यूल्स ये है। अब ये जो मॉलिक्यूल्स है दोनों आपस में क्या करेंगे, इनके ऊपर एक एक्सटर्नल फोर्स लगेगा जिसकी वजह से ये एक दूसरे के पास जाएंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। क्या लगेगा, इनके ऊपर एक एक्सटर्नल फोर्स लगेगा जिससे एक दूसरे को ये क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, एक दूसरे के पास पास लाएंगे। जब ये एक दूसरे के पास पास आ जाएंगे तो क्या, इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी टेंशन को क्या बोलते हैं, सरफेस टेंशन बोलते हैं। इसलिए बोला जाता है ना कि पानी से ज्यादा अगर डेंसिटी है किसी की तो वो पानी के ऊपर तैरने लगता है, है ना। तो यही होता है सरफेस टेंशन। सरफेस टेंशन मतलब कि दो मॉलिक्यूल के बीच में अगर कोई एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है जिसकी वजह से वो दोनों मॉलिक्यूल्स आपस में अट्रैक्ट हो रहे हैं, उस टेंशन को हम क्या बोल देते हैं, सरफेस टेंशन। कितना होता है बता चुका हूं। वाटर कितना होता है मिल्क के अंदर, तो चौरासी टू सत्तासी परसेंट जो होता है मिल्क के अंदर वाटर होता है। अलग अलग जो एनिमल का मिल्क है उनके अंदर अलग अलग वाटर क्वांटिटी होती है, आगे हम डिस्कस करेंगे उसके बारे में। तो these are the properties of milk हम कह सकते हैं। क्लियर। Now बात करते हैं milk utilization in India. India के अंदर मिल्क का जो यूटिलाइजेशन है किस किस तरीके से हो रहा है। एक तो लिक्विड फॉर्म में, जैसे हम जो दूध पी रहे हैं तो लिक्विड फॉर्म में यूज हो रहा है। एक यूज होता है उसका घी बनाने में, है ना। Then एक यूज क्या होता है उसका मिल्क पाउडर बनाने में, और भी कई सारे यूज है, मिठाई बनाने में यूज होता है, छेना, पनीर, कई सारे यूजेस है। तो इंडिया के अंदर क्या उसका कंपोजिशन है देखिए, लिक्विड कितना परसेंट कंजप्शन है, तो फिफ्टी परसेंट कंजप्शन जो है लिक्विड, मतलब डायरेक्ट हम लिक्विड पीने में यूज करते हैं मिल्क का कितना, फिफ्टी परसेंट। घी बनाने में अट्ठाईस परसेंट जो है मिल्क का यूज या कंजप्शन हो जाता है कितना, घी बनाने में अट्ठाईस परसेंट। मिल्क पाउडर बनाने में चार परसेंट मिल्क का यूज होता है। और अदर जो है, अदर में सारी चीज क्या आ गई, जैसे हमारा पनीर हो गया, छेना हो गया, ये सारी चीजें हो गई, दही हो गया, और भी सारी मिठाई हो गया, रसगुल्ला हो गया, सारी चीजें अठारह परसेंट के अंदर आ जाती है। तो मिल्क का यूटिलाइजेशन इंडिया के अंदर किस तरीके से है, तो पचास परसेंट लिक्विड और अपना आ जाएगा अट्ठाईस परसेंट घी के अंदर, चार परसेंट मिल्क के अंदर। Clear. Now mineral in milk, milk के अंदर क्या क्या जो है मिनरल पाए जाते हैं। कैल्शियम कितना पाया जाता है, लगभग तीन सौ मिलीग्राम के अकॉर्डिंग। किस बेसिस पे नापा गया, तो एक ढाई सौ एम एल का जो ग्लास है, जो रेगुलर मिल्क का जो ग्लास होता है ढाई सौ एम एल का, उसके बेसिस पे कंपेयर किया गया है कि जो एक ढाई सौ एम एल का जो मिल्क का रेगुलर ग्लास होता है उसमें कैल्शियम लोग लगभग तीन सौ मिलीग्राम होता है। फास्फोरस जो है दो सौ बत्तीस मिलीग्राम होता है, मैग्नीशियम सत्ताईस मिलीग्राम होता है और जिंक जो होता है वन मिलीग्राम के आसपास होता है मिल्क के अंदर। ठीक है, तो ये मिनरल कंपोजिशन हो गया। आयरन बहुत कम मात्रा में पाया जाता है, विटामिन बहुत कम मात्रा में पाया जाता है, न के बराबर, ठीक है, क्योंकि पुअर सोर्स है। अब बात करते हैं average composition of milk of different mammals या डिफरेंट एनिमल। ठीक है, कि मिल्क अलग अलग जो एनिमल्स है हमारे, जैसे काउ हो गया, बफेलो हो गया, सीप हो गया, गोट हो गया, कैमल हो गया, इनके अंदर मिल्क का कंपोजिशन क्या है। कंपोजिशन में क्या चीज देखनी है हमको, वाटर की क्वांटिटी कितनी है, फैट की क्वांटिटी कितनी है, प्रोटीन कितना है, टोटल सॉलिड कितना है, एस एन एफ कितना है और लैक्टोज कितना है। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है काउ। काउ के मिल्क के अंदर लगभग सत्तासी परसेंट, आप बोल सकते हो कितना, सत्तासी परसेंट क्या क्या होता है, वाटर होता है। अब ध्यान रखना कि जरूरी नहीं छियासी पॉइंट सिक्स वन दिया है, वैल्यूज जो है नियर बाई हो सकती है, तो छियासी, पचासी, सत्तासी ऑप्शंस में आ सकता है। तो काउ के अंदर लगभग सत्तासी के आसपास काउ का जो मिल्क होता है, कितना, एक लीटर मिल्क की बात हो रही है, ठीक है, एक लीटर मिल्क के अंदर लगभग सत्तासी परसेंट तक उसके अंदर सिर्फ क्या होता है, वाटर होता है। फैट कितना होता है, तो चार पॉइंट वन चार परसेंट उसके अंदर क्या होता है, फैट होता है। प्रोटीन कितना होता है, तीन पॉइंट पाँच आठ मिल्क का जो, या तीन पॉइंट पाँच आप याद रख लीजिए, काउ का जो मिल्क होता है उसमें प्रोटीन कितना होता है, तीन पॉइंट पाँच। एस एन एफ कितना होता है, नाइन पॉइंट टू फाइव उसके अंदर एस एन एफ होता है, लगभग नौ या नौ से ज्यादा। लैक्टोज कितना होता है, तो फोर पॉइंट नाइन सिक्स, लगभग फाइव परसेंट के आसपास उसमें कितना होता है, लैक्टोज होता है फाइव परसेंट के आसपास। अब यहाँ पे देखो टोटल सॉलिड, टोटल सॉलिड का मतलब क्या है, टोटल सॉलिड का मतलब है फैट और एस एन एफ को जोड़ के। एस एन एफ मतलब क्या होता है, सॉलिड तो है बट not fat, fat को छोड़कर जो सॉलिड है, फैट तो आ गया four point one four percent, इसके बाद भी कुछ सॉलिड है, जैसे प्रोटीन सॉलिड हो गया और भी कुछ सॉलिड कंटेंट होगा उसमें, मिनरल मिनरल ये सारी चीजें। तो फैट के अलावा जो सॉलिड है उसको एस एन एफ बोलते हैं और जो फैट है वो फैट हो गया। इन दोनों को जोड़ देंगे तो टोटल सॉलिड आ जाएगा। जैसे नाइन पॉइंट टू फाइव, उसमें आप फोर और एट कर दोगे तो थर्टीन पॉइंट नाइनटीन क्या हो जाएगा, टोटल सॉलिड। क्वेश्चन किस पे पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम के अंदर एस एन एफ के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है, लैक्टोज के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है, फैट के ऊपर और वाटर के ऊपर, ये चार चीजों पे क्वेश्चंस पूछा जाता है। इसमें भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका एस एन एफ और लैक्टोज, यहां से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं और क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, किस टाइप से बताऊंगा। सेकंड आ जाओ बफेलो। बफेलो के अंदर जो वाटर की क्वांटिटी होती है लगभग तिरासी परसेंट। कितना बफेलो के अंदर जो मिल्क की, बफेलो का जो मिल्क होता है, दूध होता है, उसमें वाटर की क्वांटिटी कितनी होती है, लगभग तिरासी परसेंट वाटर होता है। फैट इसमें कितना होता है, सेवन पॉइंट थ्री एट परसेंट होता है। प्रोटीन थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट लगभग काउ के बराबर है प्रोटीन। तो कंपैरिजन करके याद कर सकते हो कि बफेलो और काउ का जो प्रोटीन है लगभग सिमिलर है, ठीक है। अब यहाँ पे एस एन एफ मतलब सॉलिड not fat कितना होता है, नाइन पॉइंट एट परसेंट, और लैक्टोज कितना होता है, फाइव पॉइंट फाइव के आसपास। लैक्टोज कितना होता है, फाइव पॉइंट फाइव के आसपास होता है। क्लियर है। टोटल सॉलिड वही, आप इसको फैट को और इसको ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, seventeen point two four total solid आ जाएगा। सीप की बात करते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना, sheep is the most important. क्यों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देखो मैंने हाईलाइट किया हुआ है। अगर आप कंपैरिजन करोगे यहाँ पे पांच छह एनिमल का, तो उसमें सबसे ज्यादा कंटेंट पाया जाता है सीप के अंदर ही। वाटर छोड़ दो, वाटर इसमें इक्यासी परसेंट के आसपास है, ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन फैट पे आओ, फैट जो है सभी एनिमल्स के अंदर सबसे ज्यादा फैट पाया जाता है सीप के अंदर सेवन पॉइंट नाइन, मतलब एट परसेंट फैट पाया जाता है सीप के अंदर। आप बोलोगे सर बफेलो के अंदर भदावरी होती है, बारह से तेरह परसेंट फैट पाया जाता है, वो एक सिर्फ पर्टिकुलर ब्रीड की बात हो रही है वहां पे, है ना, सिर्फ पर्टिकुलर ब्रीड की। यहाँ पे ऑन एन एवरेज बात हो रही है, तो एवरेज जो है सेवन पॉइंट नाइन एट परसेंट तक फैट होता है सीप के अंदर, भेड़ों के अंदर। प्रोटीन फाइव पॉइंट टू फाइव, देखो सबसे ज्यादा कहां पे है, सीप के अंदर ही प्रोटीन होता है। टोटल सॉलिड भी लगभग बीस के आसपास है, तो ये भी सीप के अंदर होता है। एस एन एफ सबसे ज्यादा इसी के अंदर है, ग्यारह परसेंट के आसपास, ठीक है। फैट बस दो चीज आपको छोड़ना है इसके अंदर, लैक्टोज और वाटर क्वांटिटी को छोड़ के बाकी जो भी सारी चीजें हैं सब ज्यादा होती है as compare to other animal. ये आपको मेजर याद रखना है। यहां से क्वेश्चंस बनता है कि हाईएस्ट जो है फैट किस एनिमल के अंदर, किस एनिमल के मिल्क के अंदर आपको देखने को मिलता है। ऑप्शंस में दे देंगे तो आपको शीप लगाना है, प्रोटीन चाहे पूछे, टोटल सॉलिड पूछे या एस एन एफ पूछे। क्लियर है। गोट का सत्तासी percent as compare to cow, cow से आप कंपेयर कर लीजिए सत्तासी परसेंट वाटर होता है। इसका फैट भी आप काउ से कंपेयर कर लीजिए फोर पॉइंट टू फाइव होता है। इसका प्रोटीन भी आप काउ से कंपेयर कर लीजिए थ्री पॉइंट फाइव टू होता है। इसका टोटल सॉलिड भी आप काउ से कंपेयर कर लीजिए। बस इसका एस एन एफ आपको अलग से याद करना पड़ेगा क्या कि seven point seven five S N F होता है। गोट के, बकरी के मिल्क के अंदर एस एन एफ कितना होता है, सेवन पॉइंट सेवन फाइव, और लैक्टोज जो होता है फोर पॉइंट टू सेवन। तो ऐसे कंपैरिजन करके आप याद करोगे तो ज्यादा इजी होगा। कंपैरिजन क्या करना है, सीप और गोट का कंपैरिजन कर लो, वाटर, फैट, प्रोटीन और टोटल सॉलिड सेम है, ऑलमोस्ट सेम है, तो अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। बस एस एन एफ याद कीजिए और लैक्टोज याद कीजिए, ठीक है। नाउ बात करते हैं कैमल की। तो सबसे सत्तासी पॉइंट छह मतलब अठासी परसेंट के आसपास इसमें क्या होता है वाटर। पाँच पॉइंट तीन आठ मतलब सीप के बाद या सीप बफेलो के बाद थर्ड नंबर पर फैट सबसे ज्यादा पाया जाता है कैमल के अंदर। प्रोटीन सबसे कम पाया जाता है, सबसे कम नहीं, सबसे कम तो होता है मेयर के अंदर, पर टू पॉइंट नाइन एट लगभग तीन के आसपास। बारह परसेंट के आसपास टोटल सॉलिड, सात परसेंट के आसपास एन एस एन एफ होता है और थ्री पॉइंट टू सिक्स जो है सबसे कम लैक्टोज पाया जाता है कैमल के अंदर। सबसे कम लैक्टोज किसके अंदर? कैमल के अंदर पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद मेयर मतलब हॉर्स की जो फीमेल उसको मेयर कहते हैं। सबसे ज्यादा वाटर याद रखना, सबसे ज्यादा वाटर किसके अंदर पाया जाता है कि जो हॉर्स की फीमेल होती है जिसको मेयर कहते हैं उसके अंदर सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? वाटर पाया जाता है। सबसे कम फैट होता है मेयर के अंदर, सबसे कम होता है प्रोटीन मेयर के अंदर, ठीक है। सबसे कम टोटल सॉलिड इसकी इसी के अंदर होता है nine point three seven percent क्या आ जाएगा एस एन एफ। और सबसे ज्यादा लैक्टोज अगर पाया जाता है तो वो मेयर के अंदर पाया जाता है। तो यहाँ पे मैंने आपको हाईलाइट करके दिया हुआ है कि कौन सी चीज सबसे ज्यादा है और किस एनिमल के अंदर है, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ से यही चीज इंपॉर्टेंट है याद रखने वाली, ठीक है। अब state wise estimation of milk production, सबसे ज्यादा मिल्क प्रोडक्शन किस स्टेट में होता है? ऑब्वियसली यू पी में होगा क्योंकि सबसे बड़ा स्टेट है। उसके बाद राजस्थान और उसके बाद एम पी। सबसे ज्यादा एनिमल का आप देखोगे, लाइव स्टॉक का सेंसस देखोगे तो सबसे ज्यादा एनिमल आपको यहीं मिलेंगे। और ऑब्वियसली बात है स्टेट बड़ा है, एनिमल भी सबसे ज्यादा यहाँ, एनिमल पॉपुलेशन भी सबसे ज्यादा यहाँ होगी तो मिल्क प्रोडक्शन यही होगा। राजस्थान में आपने गोट और सीप सबसे ज्यादा देखी होगी। एम पी के अंदर क्या होता है, ये भी बड़ा स्टेट है तो यहाँ पे भी क्या होगा, एनिमल पॉपुलेशन ज्यादा है। तो ये तीन स्टेट है जहाँ पर मिल्क प्रोडक्शन सबसे ज्यादा मिलता है, यू पी, राजस्थान और एम पी। क्वेश्चन यहां से बनता है, per capita availability of milk by state gram per day. State के बेसिस पे पूछ बताया गया कि पर कैपिटल अवेलेबिलिटी के आधार पर कौन सा स्टेट है जहां सबसे ज्यादा ग्राम पर डेज में मिल्क पाया जाता है। तो पंजाब पहले नंबर पर है कि इतना ग्राम दूध पर डे के हिसाब से, अवेलेबिलिटी के हिसाब से सबसे आगे है पंजाब, उसके बाद हरियाणा, थर्ड नंबर पे है राजस्थान। पी एच आर क्लियर है, ये तो फैक्ट है, सीधे आपको याद रखना है। Then आया grading of milk at chilling centre. ये बच्चे ने एक डाउट भी मेरे से पूछा था कि सर ये ग्रेडिंग में कोई यूनिट नहीं दी हुई है और ये ग्रेडिंग क्या है समझ में नहीं आया है, तो मैं बताता हूँ। ग्रेडिंग ऑफ मिल्क, ग्रेडिंग हम कई सारी चीजों की ग्रेडिंग करते हैं। ग्रेडिंग का मतलब होता है ग्रेड देना कि ये फर्स्ट नंबर पे है, ये सेकंड नंबर पे है, ये थर्ड नंबर पे है, ग्रेड देते हैं। जैसे मान लो बच्चे आपके घर में छोटे बच्चे होंगे, उनकी मार्कशीट में ग्रेड लिखा हुआ आता है कि ए ग्रेड से पास है, बी ग्रेड से पास है, सी ग्रेड से पास है, तो जस्ट ग्रेड। तो यहाँ पे ये जो क्या हुआ है, मिल्क को ग्रेड दी हुई है। अब ये जो ग्रेड दी जाती है, ये जो ग्रेड दी जाती है किस बेसिस पे, तो एक ऑर्गेनोलेप्टिक टेस्ट होता है, ये ऑर्गेनोलेप्टिक टेस्ट होता है, इस बेसिस पे ये ग्रेडिंग दी जाती है। ऑर्गेनोलेप्टिक टेस्ट क्या होता है, तो ऑर्गेनोलेप्टिक टेस्ट क्या करता है, ये स्मेल या इसको हम बोल सकते हैं फ्लेवर, ऑर्डर माउथ फील, ठीक है, जो फूड प्रोडक्ट होते हैं या मिल्क होता है उनके जो ये स्मेल होती है, फ्लेवर होता है, ओडर होता है, माउथ फील होता है, मतलब कि खाने पर कैसे कैसा फील हो रहा है, उस बेसिस पे ये क्या करते हैं, ग्रेडिंग देते हैं। तो ऑर्गेनोलेप्टिक टेस्ट के आधार पर मिल्क को ग्रेडिंग दी जाती है। आधार क्या है, उसकी स्मेल किस टाइप की कैसी है, ऑर्डर कैसा है, माउथ फील कैसा है, उसका सेडिमेंट उसमें कितने हैं, क्लियरेंस ऑफ क्लीनिंग क्लीननेस, यहाँ पे हम बोल सकते हैं क्लीननेस ऑफ कंटेनर, जिस कंटेनर में मिल्क जा रहा है उस कंटेनर की क्लीननेस कैसी है, टेम्परेचर कितना है, इस बेसिस पे ग्रेडिंग दी जाती है। तो यहाँ पे जो स्मेल और फ्लेवर, स्मेल या बोल सकता हूं या हम बोल सकते हैं इसको फ्लेवर, फ्लेवर के लिए कितनी पैंतालीस ग्रेडिंग दी, दी गई है। एम बी आर क्या होता है, एम बी आर मतलब होता है methyl blue reduction test, methyl blue reduction test होता है। एम बी आर मतलब मिथाइल, मिथेन बोल सकते हैं, methane blue reduction test. Methane blue reduction मतलब होता है, ये क्या होता है, डाई रिडक्शन टेस्ट होता है, तो इसको हम बोलते हैं dye reduction test. Dye reduction test मतलब कि जो मिल्क होता है उसके अंदर कलर मिलाया जाता है, तो वो कलर जो मिलाया जाता है उस कलर को आ, क्या करना है, रिड्यूस करना है। रिड्यूस करना मतलब कि कलर को रिड्यूस करना मतलब कि वो दिखे ना, तो उसके लिए क्या मिलाया जाता है, मिथाइल ब्लू रिडक्शन टेस्ट किया जाता है, जिससे हमें क्या पता चलता है कि इसके अंदर कलर है या नहीं है, कितना कलर है, उसको पता लगाने के लिए मिथाइल ब्लू टेस्ट किया जाता है। तो उसके लिए ग्रेडिंग कितनी जाती है, थर्टी फाइव ग्रेडिंग दी जाती है। सेडिमेंट के लिए टेन ग्रेडिंग दी गई है। कंटेनर क्लीननेस, कंटेनर की क्लीननेस कैसी है, उसका क्लोजर कैसा है, किस तरीके से उसको पैक किया गया, उसके लिए फाइव, और टेम्परेचर कितना रखा जाता है, फाइव डिग्री सेंटीग्रेड रखा जाता है। तो याद रखना, ये ग्रेडिंग के लिए क्वेश्चन बच्चे ने पूछा था चिलिंग सेंटर। चिलिंग सेंटर मतलब क्या होता है, चिलिंग सेंटर मतलब मैंने अभी बताया ना कि रूरल एरिया से पूरा दूध कलेक्ट होकर कहां जाता है, प्लांट पे जाता है। प्लांट में क्या होता है, चिलिंग सेंटर होता है। चिलिंग सेंटर मतलब वहां पर दूध को ठंडा किया जाता है। क्यों? क्योंकि जब रूरल एरिया से मिल्क कलेक्ट होकर आता है तो मैंने बताया कि जो इंडिया की कंडीशंस क्या है, ट्रॉपिकल क्लाइमेट है, तो क्या होता है, एम्बिएंट टेम्परेचर बढ़ा हुआ रहता है, ज्यादा रहता है, तो वहां पे टेम्परेचर को फोर डिग्री फाइव डिग्री centigrade पर लाया जाता है, कम किया जाता है, दिन में एक बार ही किया जाता है ये चिलिंग सेंटर पे। और कैपेसिटी लगभग दो से दस हजार कैपेसिटी होनी चाहिए। और ये चिलिंग सेंटर इकोनॉमिक कब होता है, लगभग जब एक दिन में तीस हजार लीटर दूध अगर उस सेंटर पे आ रहा है तब ये इकोनॉमिक पड़ता है, नहीं तो ये बहुत ज्यादा कॉस्टली होता है। ठीक है, तो चिलिंग सेंटर क्या होता है, वो सेंटर जहां पर कलेक्ट करके रूरल एरिया से कहीं से भी जितना भी मिल्क है वो कलेक्ट करके क्या प्लांट पे लाया जाता है, वहां पे चिलिंग सेंटर होता है, वहां पर ये सारी चीजें की जाती है। ग्रेडिंग भी दी जाती है, उसको ट्रांसपोर्टेशन करना है, दूसरे डेयरी फार्म पर भेजना है प्रोसेसिंग के लिए, तो वहां पे ये सारी चीजें करके उसको चिलिंग करके फोर डिग्री सेंटीग्रेड पे करके फिर आगे भेजा जाता है। वो दिन में एक बार ये प्रोसेस की जाती है। कैपेसिटी कितनी रहती है कंटेनर की, तो दो हज़ार से लेकर दस हज़ार लीटर तक। और जब ये इकोनॉमिक कब पड़ता है, जब तीस हजार लीटर दूध अगर उस प्लांट पे एक दिन में आ रहा है तब ये इकोनॉमिक पड़ता है चिलिंग सेंटर। क्लियर है? I think समझ में आ गया होगा। अब जो है चिलिंग अगर करना है मिल्क को तो वहां पे कुछ इक्विपमेंट यूज होते हैं। तो कौन से इक्विपमेंट है? एक तो होता है सरफेस कूलर, एक होता है सरफेस कूलर, एक होता है प्लेट कूलर। सरफेस कूलर तो आपने जनरली देखा होगा, अगर नहीं देखा तो कभी अगर आप बाहर रह रहे हो तब डेयरी पे दूध लेने जाते होंगे, है ना। नॉर्मली जो डेयरी होती है ना वो दूध लेने जाते हो तो वहां पे इस टाइप की आपने मशीन देखी होगी, है ना, बंदा वहां से दूध निकाल के भर के देता है। तो ये क्या है, ये दूध को चिल ठंडा रखने वाली मशीन है, इसको हम सरफेस कूलर बोल देते हैं। वैसे तो इस टाइप का आपको देखने को मिलेगा सरफेस कूलर, लेकिन इस टाइप की मशीन आपने डेयरी जहां पे आप दूध लेने जाते होंगे वहां पे इस तरीके का आपको फ्रीजर मिल जाएगा। इसको फ्रीजर बोल दो आप या सरफेस कूलर बोल दो, ठीक है। तो डायरेक्ट एक्सपेंशन टाइप होता है, आइस बैंक टाइप होता है, ब्राइन टाइप का होता है, और लगभग पांच हजार लीटर मिल्क को ये अप टू पांच हजार तक, मतलब कि हजार लीटर भी आ सकता है, दो हजार लीटर भी, पांच हजार लीटर तक ये इसकी कैपेसिटी होती है। तो सरफेस कूलर जो है इस टाइप का दिखाई देता है। प्लेट कूलर जो होता है वो चिलिंग सेंटर पर होता है, प्लांट पर होता है। प्लांट पर मतलब लगभग जहां पर हम तीस हजार लीटर दूध को हम हैंडल कर सके, प्रोसेस कर सके। तो यहाँ पे क्या होती है, ये प्लेटें लगी हुई रहती हैं, ठीक है। तो एक पूरी प्रोसेसिंग प्रोसेस होकर मिल्क जो है आता है, मिल्क जो है उसको ठंडा रखा जाता है, चिल रखा जाता है। तो ऑब्वियसली बात है ये हर जगह तो नहीं मिलेगा, कहाँ मिलेगा, प्लांट के अंदर जो मिल्क प्लांट है वहीं पर ये होगा। कौन, प्लेट कूलर। सुटेबल है हैंडलिंग, जहां पे तीस हजार लीटर से ज्यादा दूध अगर आ रहा है तो वहां पर हम ये प्लेट कूलर लगाते हैं, ठीक है। अब बात आती है होल मिल्क। कुछ टर्म्स है यहाँ पे। होल मिल्क क्या होता है, तो जो दूध हम गाय से या भैंस से जिस एनिमल से निकालते हैं, ठीक है, उसमें अगर हम उसके कंपोजिशन में हमने कोई भी चेंजेस नहीं किया है, उसमें बिल्कुल भी जैसा है वैसा का वैसा ही रखा है, ना तो हमने उसका फैट निकाला, ना एस एन एफ निकाला, ना वाटर निकाला, जैसा है वैसा ही उसका कंपोजिशन है, तो उसको हम होल मिल्क बोलते हैं। समझ में आ रहा है? होल मिल्क मतलब क्या है कि जैसा मिल्क हमने सिक्रेट किया या जैसा मिल्क हमने एनिमल से निकाला एज it is वैसा ही रखा, उसके कंपोजिशन के अंदर कुछ भी चेंजेस नहीं किया। कंपोजिशन में चेंजेस मतलब जैसे फैट निकाल लेते हैं हम, है ना, उसका खोआ क्या करते हैं, फैट निकाल लेते हैं या वाटर निकाल देते हैं या एस एन एफ निकाल लेते हैं, तो उसके कंपोजिशन में कोई भी चेंजेस नहीं करना है, तो उसको हम बोल देते हैं होल मिल्क, ठीक है। Milk such as derived from the animal without altering the composition, animal से हम ले रहे हैं बिना कोई कंपोजिशन में चेंजेस किए, उसको हम होल मिल्क बोल देते हैं। तो काउ मिल्क जो है suppose to contain fat not than three point five percent से कम फैट नहीं होना चाहिए। एस एन एफ जो है एट पॉइंट फाइव परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। बफेलो जो है उसमें जो है फैट सिक्स परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। एस एन एफ जो है नाइन परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। तो होल मिल्क क्या हो गया, वो मिल्क जो हम एनिमल से ले रहे हैं लेकिन उसमें कोई भी चेंजेस नहीं किया गया हो। ऑर्गेनिक मिल्क क्या होता है? ऑर्गेनिक मिल्क सीधी सी बात है, ऑर्गेनिक मिल्क किसे बोलेंगे, जो ऑर्गेनिक फार्मिंग मेथड से बना नहीं है, आपने ऑर्गेनिक फार्मिंग की, ऑर्गेनिक फार्मिंग में आपने क्या किया, वहां पे फोडर लगाए, चारा लगाया, ठीक है, वो चारा है जिसके अंदर आपने बिल्कुल कोई भी केमिकल यूज नहीं किया, ऑर्गेनिक तरीके से आपने उस फोडर को तैयार किया। वो फोडर आप किसको खिलाओगे, अपने एनिमल को खिलाओगे, उससे जो दूध निकलेगा वो क्या होगा, ऑर्गेनिक होगा। उसके लिए जो आपकी ऑर्गेनिक फार्मिंग होगी उसके लिए आपको सर्टिफिकेशन करवाना पड़ेगा ऑर्गेनिक फार्मिंग सेंटर से। सर्टिफिकेशन मतलब कि आपको टैग लगाना पड़ेगा कि हम सिर्फ और सिर्फ ऑर्गेनिक फार्मिंग ही करते हैं। Then उसकी फिर क्या होता है, चेकिंग भी होती है कि आप वाकई में ये आपका ऑर्गेनिक है या नहीं है। तो ऑर्गेनिक मिल्क क्या होता है, milk from livestock raised according to organic farming method, organic farming method के थ्रू, ठीक है। ऑर्गेनिक फार्मिंग मेथड क्या हो गया, देखो, regulation stipulate that livestock must be allowed to graze, be fed an organically certified fodder. मतलब जो ऑर्गेनिकली सर्टिफाइड फोडर है या उनका जो फीड है वो ऑर्गेनिकली सर्टिफाइड होना चाहिए, वही फीड आप क्या खिलाओगे अपने एनिमल को, ठीक है। Not be treated with most drug including growth hormones. तो वही बोला गया है कि हमें उसको कोई भी ड्रग से ट्रीटेड नहीं करना, मतलब हमें ड्रग से मतलब कि हम क्या करते हैं उसको ट्रीट करते हैं, इंजेक्शन वगैरह यूज करते हैं, इंजेक्शन वगैरह लगाते हैं, वो कुछ भी हमें यूज नहीं करना है, हमें सिर्फ ऑर्गेनिक फोडर वहां पे इनको फीड करवाना है। तो उससे जो हमारा मिल्क आता है वो ऑर्गेनिक मिल्क कहलाता है, ठीक है। तो ऑर्गेनिक मिल्क को हम बायो मिल्क या इकोलॉजिकल भी बोलते हैं ना, इको फार्मिंग भी बोलते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग को, सस्टेनेबल फार्मिंग भी बोला जाता है। तो समझ में आ रहा है ऑर्गेनिक मिल्क का मतलब क्या है? ऑर्गेनिक मिल्क का मतलब ये है कि हम हमारे एनिमल को जो है ऑर्गेनिक सर्टिफाइड जो फोडर है, चारा, भूसा, दाना जो भी होगा वो सब ऑर्गेनिक उसको खिलाएंगे। जब ऑर्गेनिक खिलाएंगे तो मिल्क भी क्या होगा, ऑर्गेनिक होगा। मतलब हमें हमारी खेती ऐसी करनी है उसके अंदर हमें कोई भी केमिकल यूज नहीं करना है और वही हमें क्या करना है, अपने एनिमल्स को फीड करवाना है, जिससे हमें जो मिल्क मिलेगा वो ऑर्गेनिक मिल्क कहलाएगा। क्लियर। अब आता है A one milk and A two milk. A one milk क्या होता है, ए टू मिल्क क्या होता है। ये एक बहुत बड़ा इशू है आज के टाइम पे, है ना, क्योंकि हम जो बाजार से दूध लेते हैं वो कौन सा मिल्क है, ए वन मिल्क है। आप जो दूध बाजार से परचेस करके लाओगे, खाओगे, पियोगे, वो मिल्क होता है ए वन मिल्क। और ए वन मिल्क जो होता है वो वेस्टर्न ब्रीड, मतलब कि जो विदेशी नस्लें होती हैं, विदेशी नस्लें होती हैं, उनका जो मिल्क होता है वो ए वन मिल्क कहलाता है। विदेशी नस्लें कौन सी, जिसमें हम्प नहीं होता है, है ना। कई सारी चीजें होती हैं, मैं आ, उसके अंदर पढ़ाया है मैंने एनिमल हस्बेंड्री के अंदर कि क्या डिफरेंस होता है देसी और विदेशी काऊ के अंदर। तो ए वन मिल्क जो होता है वो किससे मिलता है, जो विदेशी नस्लें हैं, फॉरेन ब्रीड से हैं, उनसे जो मिल्क आता है वो ए वन मिल्क होता है, ठीक है। और जो दो हमारी देसी काउस होती हैं उनसे जो मिल्क आता है, देसी काउ से जो मिल्क आता है वो हमारी क्या होता है, ए टू मिल्क होता है। ए टू मिल्क जो होता है वो हेल्दी होता है, हेल्दी मिल्क होता है, जबकि ए वन मिल्क होता है वो हेल्दी नहीं माना जाता, मतलब इसको पीने से कोई भी फायदा नहीं होता। मतलब और जो ए टू मिल्क होता है वो हेल्दियर होता है, अगर उसको हम पीते हैं तो उसके अंदर इतनी सारी न्यूट्रिटिव वैल्यू होती है जो हमारी बॉडी को क्या करती है, इम्यून सिस्टम हमारा स्ट्रॉन्ग करती है, बढ़ाती है। तो दोनों में डिफरेंस क्या है कि ए वन मिल्क जो होता है वो फॉरेन ब्रीड से मिलता है, ए टू मिल्क मिलता है वो देसी गायों से मिलता है। इसलिए बोलते हैं ना देसी गायों का दूध जो पीने से जो काफी सारी जो हमारी बीमारियां खत्म होती है, उसका रीजन ही क्या है कि ये हेल्दी होता है और ये अनहेल्दी होता है, हेल्दी नहीं होता है। ठीक है, इसीलिए जो मार्केट में सबसे बड़ा इशू चल रहा है, क्योंकि हम जो दूध लाते हैं, जो पाउच का आप दूध लेके आते हो पीते हो, वो ए वन मिल्क होता है। ठीक है, अब ऐसा क्यों होता है कि ए वन मिल्क हेल्दी नहीं है, ए टू मिल्क हेल्दी है, देसी गाय का दूध हेल्दी है, क्यों? देखो दोनों में डिफरेंस क्या है। एक बीटा कैरोटीन प्रोटीन होता है ना, बीटा कैरोटीन, तो जो बीटा कैरोटीन प्रोटीन होता है उसमें दो कैटेगरी है, कौन कौन सी, एक ए वन और ए टू बीटा कैरोटीन होता है, एक ए वन और A two beta carotene protein होता है, ए वन और A two beta carotene protein होता है। ठीक है, आगे इसके बारे में डिस्कस करते हैं। ठीक, A two milk market as healthier choice than regular A one milk. तो जो ए टू मिल्क होता है वो हेल्दियर होता है किससे, ए वन मिल्क से, मतलब जो देसी गाय का दूध होता है वो ज्यादा बेनिफिशियल होता है कंपेयर टू विदेशी गायों का दूध। कैसिन जो है लार्जेस्ट ग्रुप होता है प्रोटीन का, प्रोटीन का सबसे बड़ा ग्रुप है, मतलब अस्सी परसेंट प्रोटीन जो होता है वो क्या होता है, कैसिन प्रोटीन ही होता है। लगभग अस्सी परसेंट प्रोटीन जो होता है वो कैसिन से ही बना होता है। तो रेगुलर जो मिल्क होता है, मतलब जो ए वन मिल्क है, रेगुलर मिल्क मतलब जो ए वन मिल्क है उसके अंदर A one A two beta casein पाया जाता है, A one A two beta casein पाया जाता है। और जो ए टू मिल्क होता है उसके अंदर सिर्फ ए टू बीटा केसिन पाया जाता है। अब ये A one A two beta casein और ए टू बीटा केसिन क्या है, मतलब ये प्रोटीन है। तो जो यहाँ पे ये A one beta casein protein होता है ये अनहेल्दी होता है, ठीक है, और जो ए टू बीटा केसिन होता है ये हेल्दी होता है। इसलिए बोला जाता है कि जो ए वन मिल्क होता है वो हेल्दी नहीं होता है और जो ए टू मिल्क होता है, देसी गाय का जो दूध होता है वो हेल्दी होता है, क्योंकि देसी गाय के दूध में क्या होता है, सिर्फ ए टू बीटा केसिन होता है। बफेलो का मिल्क कंपेयर करें तो उसमें कोलेस्ट्रॉल कम होता है कंपेयर टू गाय। बच्चों के लिए जो अच्छा दूध माना जाता है, हम कहते हैं कि किस एनिमल का दूध ज्यादा अच्छा होता है, गाय का या भैंस का, तो हम बोलते हैं गाय का दूध ज्यादा अच्छा है। लेकिन बच्चों के लिए जो दूध होता है वो भैंस का दूध, बफेलो का दूध ज्यादा अच्छा होता है। क्यों अच्छा होता है? इसी वजह से कि उसके अंदर लोअर लोअर कोलेस्ट्रॉल होता है, कोलेस्ट्रॉल कम होता है, उसमें कैलोरी ज्यादा होती है। Fat compare with cow milk, मतलब काउ मिल्क से अगर कंपेयर करें तो उसमें कोलेस्ट्रॉल कम होता है और कैलोरी ज्यादा होती है, इसलिए बच्चों के लिए, जो छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए भैंस का दूध ज्यादा अच्छा माना जाता है। ठीक है, buffalo milk extremely rich in calcium and good source of mineral like magnesium, potassium and phosphorus ज्यादा होता है। बफेलो मिल्क लेस कोलेस्ट्रॉल हो गया, more fat and more calories, ज्यादा कैलोरीज उसके अंदर होती है। तो अगर पूछा जाए कि आ, कौन सा दूध जो है बच्चों के लिए ज्यादा अच्छा होता है, काऊ और भैंस का? तो भैंस का दूध ज्यादा अच्छा होता है। क्यों? क्योंकि उसमें लो कोलेस्ट्रॉल होता है। और जनरल अगर पूछा जाए कि कौन सा दूध ज्यादा अच्छा माना जाता है तो गाय का दूध, ऑब्वियस सी बात है। क्लियर है? क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है which component is responsible for whiteness of milk. Milk का जो कलर सफेद होता है उसके लिए कौन सा कंपोनेंट रिस्पॉन्सिबल होता है? लेक्चर्स का पहला ही टॉपिक था, पहले लेक्चर का पहला टॉपिक था पिछले लेक्चर का, कि उसमें भी पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि जो गाय का जो दूध का जो कलर होता है वो येलो क्यों होता है, कैरोटीन की वजह से होता है, हमने पढ़ा है। उसी लेक्चर में मैंने आपको बताया भी था कि जो बफेलो का जो मिल्क होता है वो व्हाइट होता है, तो व्हाइट किसकी वजह से होता है ये भी हमने डिस्कस किया था। तो आपको पता होना चाहिए इसका आंसर कि मिल्क का जो व्हाइट कलर होता है उसके लिए कौन सा कंपोनेंट रिस्पॉन्सिबल होता है। कैरोटीन, कैरोटीन नहीं होता क्योंकि कैरोटीन किसके लिए है, येलो कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। वाटर, वाटर तो कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं है, प्रोटीन भी रिस्पॉन्सिबल नहीं, लैक्टोज भी नहीं है। कल के लेक्चर में, पहले पिछले वाले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि कैसीन जो है मेजर प्रोटीन ग्रुप है और यही रिस्पॉन्सिबल होता है व्हाइट कलर के लिए, यही रिस्पॉन्सिबल होता है white colour of milk. Milk का जो सफेद कलर होता है, सफेद बिल्कुल दिखाई देता है, वो कैसीन की वजह से होता है। कैसीन जो है ये मेजर प्रोटीन ग्रुप होता है मिल्क के अंदर, लगभग अस्सी परसेंट यही होता है, कैसीन कंपोनेंट होता है। क्लियर है? इसी की वजह से जो मिल्क का व्हाइट कलर कलर जो है व्हाइट है वो कैसीन की वजह से होता है। और ये किसके अंदर होता है? बफेलो मिल्क में, याद रखना बफेलो मिल्क में होता है। क्यों? क्योंकि बफेलो मिल्क में कैरोटीन एब्सेंट होता है, कैरोटीन नहीं पाया जाता है। कैरोटीन जो पाया जाता है वो काउ के मिल्क में पाया जाता है, इसलिए काउ का मिल्क जो है येलो कलर का होता है और बफेलो का जो मिल्क होता है व्हाइट कलर का होता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर कैसीन होता है, कैरोटीन एब्सेंट होता है या बिल्कुल नेग्लिजिबल होता है। ठीक है, तो जो कल के लेक्चर में हमने पढ़ा था उसी से रिलेटेड मैं क्वेश्चंस लाया हूं ताकि आपका कल का लेक्चर रिवाइज हो सके। क्लियर है? तो आपको डे बाय डे पढ़ते रहना है। कल का जैसे आज पढ़ा, आज आप पूरा लेक्चर अच्छे से कंप्लीट करेंगे तो जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें आज के लेक्चर्स के क्वेश्चंस मैं लेके आऊंगा। क्लियर है? ताकि आपका रिवीजन होता रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, which animal milk containing highest fat. इनमें से कौन सा एनिमल का मिल्क है जो जिसमें सबसे ज्यादा क्या होता है, फैट परसेंटेज होता है। ये भी लेक्चर कल के लेक्चर में हमने पढ़ा था, है ना। तो मैंने एक चीज वहां पे बताई थी, येलो कलर से हाईलाइट किया हुआ था कि सबसे ज्यादा कंटेंट, चाहे आप फैट ले लो, लैक्टोज ले लो, वो आ, अपना एस एन एफ ले लो, टोटल सॉलिड ले लो, प्रोटीन ले लो, सबसे ज्यादा किसके अंदर था? सीप के अंदर, भेड़ के अंदर। तो यहाँ पे भी फैट परसेंट सबसे ज्यादा किसके अंदर होता है? सीप के अंदर, भेड़ के अंदर होता है। इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्या क्या परसेंटेज है? जैसे बफेलो के अंदर हमने पढ़ा था फाइव पॉइंट फोर एट के आसपास समथिंग होता है, काउ में फोर पॉइंट वन फोर होता है, इसके four five four point two four के आसपास होता है। तो ये कंटेंट भी आपको याद रखना है ताकि उससे आप ये देख सको कि सबसे ज्यादा किसके अंदर है। क्लियर है? तो ये भी कल के लेक्चर्स का ही क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चंस कल के लेक्चर पे बेस्ड ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the minimum level in buffalo milk as Indian standard. क्या लिखा है, what is the minimum level of, sorry यहाँ पे मिस है, minimum level of fat percent, minimum level of fat percent in buffalo milk as Indian standard. जो इंडियन स्टैंडर्ड मतलब जो लीगली इंडियन जो स्टैंडर्ड है, लीगली जो अप्रूव्ड है कि इतना जो होना चाहिए बफेलो मिल्क के अंदर फैट परसेंटेज या काउ के मिल्क के अंदर फैट परसेंटेज इतना मिनिमम होना ही चाहिए, उससे नीचे है तो वो क्वालिटी खराब मानी जाएगी। ठीक है, तो कितना है ये भी मैंने पढ़ाया था का आप होल मिल्क जब हमने पढ़ा था, ठीक है, होल मिल्क पढ़ा था, क्या पढ़ा था होल मिल्क के अंदर? होल मिल्क के अंदर हमने पढ़ा था कि होल मिल्क क्या होता है, वो मिल्क जो हम क्या एनिमल से लेते हैं बिना किसी कंपोजिशन में चेंज किए। ठीक है, जैसे हमने क्या हुआ, एनिमल से दूध निकाला, दूध निकालने के बाद उसके अंदर जो कंपोजिशन है वही का वही रखते हैं, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं करते, उसको होल मिल्क बोलते हैं। होल मिल्क मतलब उसके अंदर सब कुछ होगा। और वहां पे भी हमने पढ़ा था कि काउ के अंदर जो मिनिमम फैट परसेंटेज इतना होना चाहिए और एस एन एफ इतना होना चाहिए। बफेलो के अंदर हमने पढ़ा था, अब लेक्चर में जाके देखना, वहां पे पढ़ा था हमने कि सिक्स परसेंट तो फैट होना चाहिए और नाइन परसेंट क्या होना चाहिए, एस एन एफ होना ही चाहिए मिनिमम, इससे लेस नहीं होना चाहिए। ये होल मिल्क के अंदर हमने पढ़ा था। तो होल मिल्क क्या होता है कि जो हम मिल्क हम लेते हैं जिसके अंदर हम उसके कंपोजिशन में कोई भी चेंजेस नहीं करते हैं, वो मिल्क होल मिल्क कहलाता है। और काउ के अंदर कितना होना चाहिए और बफेलो के अंदर कितना होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो बफेलो का पूछा हुआ है कि मिनिमम फैट परसेंटेज कितना होना चाहिए इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग सिक्स परसेंट। तो क्या आंसर आ जाएगा, टी वाला। Clear. Now the next question is, which element in milk relatively present in low amount? Milk के अंदर कौन सा ऐसा एलिमेंट है जो बिल्कुल नेग्लिजिबल या न के बराबर पाया जाता है? तो कल हमने पढ़ा था major source, poor source properties के अंदर मिल्क की जो प्रॉपर्टीज होती है उसके अंदर हमने पढ़ा था कि जो मिल्क होता है, मिल्क में क्या होता है, विटामिन सी और आयरन, ये जो होता है बिल्कुल लो अमाउंट में होता है, और हाईएस्ट क्या होता है, कैल्शियम और विटामिन बी टू, ये क्या होता है, हाई अमाउंट में होता है या हाईएस्ट अमाउंट में होता है। तो यहाँ पे ऑप्शंस क्या दिख रहा है आपको, विटामिन ए नहीं हो सकता, कैल्शियम नहीं हो सकता, आयरन लो अमाउंट में पाया जाता है, विटामिन सी भी लो अमाउंट में पाया जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा E, both C and D, C और डी दोनों जो है लो अमाउंट में पाए जाते हैं मिल्क के अंदर। Clear. Now the next question, which constituent is more affected by stage of lactation? Lactation की स्टेज के दौरान कौन सा ऐसा कॉन्स्टिट्यूएंट है जो सबसे ज्यादा अफेक्ट होता है? अब लैक्टेशन क्या होता है, ये लैक्टेशन पीरियड या हम बोल सकते हैं लैक्टेशन लेंथ, animal husbandry के लेक्चर में टर्मिनोलॉजी में हमने पढ़ा है कि लैक्टेशन लेंथ क्या होता है कि आफ्टर काविंग, काविंग के बाद से लेके ड्राई पीरियड तक, या काविंग से लेके जब तक जो है काउ मिल्क दे रही है उस पीरियड को हम बोलते हैं लैक्टेशन पीरियड। मतलब जितने टाइम एनिमल अपना मिल्क देता है, दूध देता है, उस ड्यूरेशन को हम लैक्टेशन लेंथ बोलते हैं। जैसे कि मान लो कोई दो सौ दिन देते हैं, कोई चार सौ दिन दूध देती है, तो वो हम होता है लैक्टेशन लेंथ। ठीक है, कि काविंग के बाद काविंग के बाद से लैक्टेशन शुरू हो जाता है, दूध देना शुरू कर देते हैं। कब तक? जब तक मिल्क काउ जो है या एनिमल जो है दूध दे रहा है उस पीरियड को हम लैक्टेशन लेंथ बोलते हैं। ठीक है, कब से? At the at the time of starting, जब से वो स्टार्ट करता है दूध देना तब से लेके जब तक वो दूध देता है एनिमल, उसको हम बोलते हैं लैक्टेशन लेंथ। अब इस पूरी लैक्टेशन लेंथ में कौन सा ऐसा कॉन्स्टिट्यूएंट है जो अफेक्ट होता है? प्रोटीन वही का वही रहता है, मिनरल भी उतना ही रहेगा, लैक्टोज का कंटेंट भी उतना ही रहेगा, फैट जो है वो अफेक्ट करता है, फैट परसेंटेज अफेक्ट होती है। कैसे? देखो, जब स्टार्टिंग में दूध देना, गाय जो है मिल्क अपना दूध देना शुरू करती है तो क्या होता है, मिल्क की क्वांटिटी ज्यादा होती है। क्वांटिटी क्या होती है? ज्यादा होती है, मिल्क क्वांटिटी ज्यादा होती है, मान लो टेन लीटर है, ठीक है, मिल्क की क्वांटिटी ज्यादा है। जब मिल्क की क्वांटिटी ज्यादा होती है तो क्या होता है, फैट परसेंटेज कम होता है। सिंपल सा समझना, स्टार्टिंग में या इनिशियल डेट में काउ का जब जब बर्थ होता है, एनिमल जब अपना बच्चा देती है, जब जब जो स्टार्टिंग दूध होता है, मान लो मिल्क टेन लीटर्स है, ठीक है, मिल्क ज्यादा है तो उसमें क्या होगा, फैट परसेंटेज लो होगा, मान लो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट है। ठीक है, जैसे जैसे लैक्टेशन लेंथ मान लो कि वो एट्थ मंथ हो गए दूध देते देते, अब क्या होगा, गाय का मिल्क धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे मिल्क मान लो सेवन लीटर्स हो गया, तो फैट परसेंटेज क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो ये एकमात्र ऐसा फैक्टर है जो लैक्टेशन लेंथ के बेसिस पे अफेक्ट होता है। देखो क्यों होगा, देखो यहाँ पे क्या है, दूध ज्यादा है, ठीक है, मतलब लिक्विड ज्यादा है, तो सीधी सी बात है सॉलिड मटेरियल कम होगा। और जैसे जैसे दूध की क्वांटिटी कम हो रही, क्वांटिटी कम हो रही मतलब उसका क्या होगा, फैट परसेंटेज सॉलिड मटेरियल जो है बढ़ता जाएगा। ठीक है, जैसे कि आप एक बकेट में दूध को उबालते हो, है ना, किसी भी चीज को दूध को उबालते हो तो दूध की क्वांटिटी एक लीटर आपने ली, जैसे उसको उबालते जाओगे उबालते जाओगे दूध की क्वांटिटी कम होगी और दूध गाढ़ा होता जाएगा, है ना, तो सॉलिड मटेरियल इंक्रीज होता जाएगा। तो वैसे सेम यहाँ है, स्टार्टिंग डेज में जो है दूध की क्वांटिटी ज्यादा रहती है, फैट परसेंटेज कम रहता है। ऑब्वियसली बात है, फैट अगर कम बनेगा, कम ब, क्यों बनता है, दूध ज्यादा रहता है। जैसे आप हॉलिस्टन फिजियल में ले लो, है ना। दूध जो है इसका जो है मिल्क क्या है, हाईएस्ट है, बहुत ज्यादा देती है, लेकिन फैट परसेंटेज कम है, फैट परसेंटेज कम है। क्यों है ऐसा? इसीलिए ना क्योंकि मिल्क की क्वांटिटी ज्यादा है तो फैट कम बनेगा, और अगर दूध की क्वांटिटी कम है तो फैट ज्यादा बनेगा, सीधी सी बात है। तो लैक्टेशन लेंथ जो होती है, मान लो दो सौ दिन की लेंथ है, मान लो नौ महीने की आ, क्या है लेंथ है लैक्टेशन की, तो स्टार्टिंग डेज में जो है दूध ज्यादा होगा, फैट परसेंटेज कम होगा। जैसे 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 आगे मंथ बढ़ता जाएगा, लास्ट लास्ट में दूध की क्वांटिटी कम हो जाती है, फैट परसेंटेज बढ़ जाता है। इसका मतलब क्या है, इनमें से कौन सा फैक्टर है, फैट ऐसा फैक्टर है जो अफेक्ट होता है पूरी लैक्टेशन लेंथ में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थे जो प्रीवियस लेक्चर्स में हमने पढ़ा था, उनको हमने डिस्कस किया ताकि आपका प्रीवियस लेक्चर रिवाइज हो। और कोशिश करेंगे और क्वेश्चन ऐड करने की, बीच बीच में भी लेक्चर के साथ भी हम कुछ क्वेश्चन ऐड करते रहेंगे ताकि आपकी जो है प्रैक्टिस होती रहे कि इस टाइप का क्वेश्चन में हमें क्या आंसर करना है एग्जाम में। तो धीरे धीरे इंप्रूवमेंट जारी है। Now we are discussing about processing of milk. Milk processing क्या होता है, मींस मिल्क को प्रोसेस क्यों किया जाता है, क्या रीजन है और प्रोसेसिंग क्यों जरूरी है। सबसे पहले समझिए प्रोसेसिंग होता क्या है। सबसे पहले समझिए प्रोसेसिंग होता क्या है और क्यों करते हैं प्रोसेसिंग मिल्क की। देखो प्रोसेसिंग करने का रीजन क्या रहता है कि हमें इसको प्रिजर्व करना रहता है, है ना, एक दिन के लिए, एक वीक के लिए, एक मंथ के लिए। मिल्क को या मिल्क के जो प्रोडक्ट होते हैं जैसे बटर हो गया, छेना हो गया, रबड़ी हो गया, इनको हमें एक दिन, आठ दिन, दस दिन, एक महीना के लिए प्रिजर्व करके रखना है, ठीक है। तो प्रिजर्व करके रखने के लिए इसको क्या करना पड़ता है, प्रोसेस करना पड़ता है। इसमें कुछ ऐसी वैल्यू एडेड चीजें जिनको हम प्रिजर्व करके रखते हैं, तो इसके अंदर कुछ ऐसी चीजें हमें ऐड करनी रहती है ताकि ये लॉन्ग टाइम तक प्रिजर्व कर सके। इसके अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, उनको हमें रिमूव करना रहता है, जिससे कि हम इसको लंबे समय तक प्रिजर्व कर सकते हैं, इसकी क्वालिटी को इंप्रूव कर सके। तो पहली चीज क्या है, पहली चीज प्रिजर्वेशन। प्रिजर्वेशन अगर हमें करना है तो हमें इसकी प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी। प्रिजर्वेशन मतलब चाहे एक दिन के लिए आप करो, दस दिन के लिए करो, एक महीने के लिए करो, ठीक है। दूसरी चीज इसकी, इसको हम कन्वर्ट करते हैं इनटू किसके अंदर, हाई वैल्यू के अंदर। हाई वैल्यू के अंदर हम इसको कन्वर्ट करते हैं। हाई वैल्यू मतलब इसकी वैल्यू को हम बढ़ाएंगे, ठीक है, जिसके हमें ज्यादा अर्निंग मिले। हाई वैल्यू मतलब इसके फॉर्म में चेंज करते हैं, इसके और नए नए प्रोडक्ट हम बनाते हैं, वैल्यू एडेड करते हैं, ठीक है। और क्या हो सकता है, इसके अंदर हम क्या करते हैं, हाई वैल्यू के साथ साथ प्रिजर्व करते हैं, इसकी वैल्यूज को बढ़ा देते हैं, इसकी क्वालिटी को इंप्रूव करते हैं, क्वालिटी इंप्रूवमेंट भी करते हैं, ठीक है, क्वालिटी इंप्रूवमेंट करते हैं। क्वालिटी इंप्रूवमेंट कैसे, जैसे कि हम क्लीननेस करते हैं, उसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा वगैरह या कुछ ऐसी इम्प्योरिटीज हो उसको रिमूव कर देते हैं, जिसकी उसकी क्वालिटी इंप्रूव हो जाती है। इसके फैट को, इसके एस एन एफ को मेंटेन करते हैं। किसी के अंदर फैट और एस एन एफ नहीं है, कुछ मिनरल कंटेंट नहीं है, तो फोर्टिफाइड मतलब अदर से एडिशनल हम उसके अंदर विटामिन और मिनरल्स और न्यूट्रिएंट्स ऐड करते हैं। तो ये these are the total जो है प्रोसेसिंग होता है। तो प्रोसेसिंग जो है कई स्टेप्स में होती है। प्रोसेसिंग का मतलब समझ में आ गया कि अगर हमें दूध को स्टोर करके रखना है, प्रिजर्व करके रखना है तो प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी, उसकी वैल्यूज को बढ़ाना है तो प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी, उसकी क्वालिटी को इंप्रूव करना है तो प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी। तो these are the factors जिसकी वजह से हम क्या करते हैं, प्रोसेसिंग करते हैं। प्रोसेसिंग के स्टेप्स की बात करें तो क्या है, पहले हम क्या करेंगे, क्लेरिफिकेशन या क्लियरिंग, क्लियर क्या करेंगे, क्लियरिंग, क्लेरिफिकेशन और क्लीनिंग करेंगे। फिर होमोजिनाइजेशन करते हैं, पाश्चराइजेशन करते हैं, फोर्टिफिकेशन करते हैं, डिहाइड्रेशन करते हैं। These are the major five stage जिस जिसमें हम क्या करते हैं, मिल्क को प्रोसेस करते हैं। क्लेरिफिकेशन क्लीननेस क्या होता है, वन बाय वन सारा पूरा इसको डिटेल एक्सप्लेन करेंगे कि सारी स्टेप्स के अंदर क्या क्या चीजें होती हैं, क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, सारा डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं पहला क्लेरिफिकेशन एंड क्लियरिंग क्या होता है। क्लेरिफिकेशन क्लियर का मतलब क्या होता है, यहां पे हम क्या करते हैं, रिमूव स्मॉल पार्टिकल, जो स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं उनको रिमूव करते हैं। स्मॉल पार्टिकल जैसे कैसे हो गए, जैसे स्ट्रा हो गया है ना, स्ट्रा मतलब कोई डंठल वगैरह मिल्क के अंदर पड़ा है या कोई हेयर से उसके अंदर, फ्रॉम the milk, ठीक है, मिल्क के अंदर जो भी कुछ इंप्योरिटीज है, जो भी कुछ उसमें गिरा हुआ है extra material other than milk, जैसे स्ट्रा हो गया, डंठल हो गया, हेयर हो गया, उनको निकालना हम क्या कहलाता है, उसको क्लेरिफिकेशन एंड क्लियरिंग कहते हैं, क्लियर करना कहते हैं। और दो स्टेज इसमें आती है, एक होता है बैक्टोफिकेशन, एक होता है माइक्रोफिल्ट्रेशन। ये तो हो गया ना कि क्लियरिंग, क्लियरिंग मतलब हो गया कि जो स्मॉल पार्टिकल, जो छोटे मोटे डंठल और कंकड़ पत्थर जो गिर गए हैं उनको निकाल देना, ये हो गया हमारा क्लियरिंग। क्लेरिफिकेशन मतलब बैक्टोफिकेशन और माइक्रोफिल्ट्रेशन। बैक्टोफिकेशन क्या है, एक बैक्टोफिकेशन ये एक प्रोसेस है। इस प्रोसेस के अंदर हम क्या करते हैं, जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है, उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म की संख्या को रिड्यूस किया जाता है या रिमूव कर देते हैं, किसके थ्रू, सेंट्रीफ्यूगल सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के थ्रू। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स मतलब एक एक इक्विपमेंट आता है बैक्टोफिकेशन नाम से, बैक्टोफिकेशन ही कहा जाता है उसको। उसमें क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के थ्रू जितने भी ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं इनको रिड्यूस कर दिया जाता है या इनको रिमूव कर दिया जाता है मिल्क के अंदर से। That is बैक्टोफिकेशन, मतलब centrifugal separation of micro organism from the milk. तो सेंट्रीफ्यूगेशन सेपरेशन मतलब वही है कि बैक्टोफिकेशन क्या हो गया, ये एक प्रोसेस है जिसके थ्रू मिल्क के अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, उनको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से सेपरेट कर देना, अलग कर देना बैक्टोफिकेशन कहलाता है। समझ में आ गया ना कि सेंट्रीफ्यूगेशन जो फोर्स होता है उससे हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को अलग कर देते हैं, उसको बैक्टोफिकेशन नाम समझ में आ रहा है। बैक्टीरिया और फ्यूगेशन मतलब हो गया कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से अलग कर रहे हैं, नाम से समझ आ रहा है। बैक्टो मतलब बैक्टीरिया हो गया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, फ्यूगेशन मतलब वही सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से अलग कर देना। माइक्रोफिल्टर, अब यहाँ पे जो टेम्परेचर लगता है, याद रखना यहाँ पे टेम्परेचर यूज होता है वो लगभग पचपन से साठ डिग्री सेल्सियस इसका टेम्परेचर रखा जाता है बैक्टोफिकेशन का।
ठीक है, जब ये प्रोसेस होती है, फोर्स मशीन के अंदर इसको डाला जाता है, मिल्क को सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इसको दिया जाता है, तो टेम्परेचर पचपन से साठ डिग्री सेल्सियस रखा जाता है, याद रखना। माइक्रोफिल्ट्रेशन क्या होता है? माइक्रोफिल्ट्रेशन में भी यही होता है। माइक्रोफिल्ट्रेशन में क्या होता है, एक मेम्ब्रेन लगा दी जाती है, ये भी एक प्रोसेस है, किसको, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रिड्यूस करने की, माइक्रो ऑर्गेनिज्म में जो नंबर होते हैं, सूक्ष्म जीव की जो संख्या होती है उसको कम करने की ये भी एक प्रोसेस है। इसमें क्या है, इसमें एक मेम्ब्रेन लगा दी जाती है, एक मेम्ब्रेन होती है, उस मेम्ब्रेन की साइज होती है वन पॉइंट फाइव माइक्रोमीटर इसकी साइज होती है। इस मेम्ब्रेन से क्या होता है कि जितने भी सूक्ष्म जीव होते हैं, सूक्ष्म पार्टिकल्स होते हैं, वो क्या होते हैं, रिड्यूस हो जाते हैं, रिमूव हो जाते हैं। लगभग निन्यानवे परसेंट जो बैक्टीरिया या जो स्पोर होते हैं वो रिड्यूस हो जाते हैं, याद रखना। कितना, लगभग निन्यानवे पॉइंट नाइन नाइन, निन्यानवे पॉइंट नाइन या निन्यानवे पॉइंट नाइन नाइन परसेंट जो है बैक्टीरिया और स्पोर जो है रिड्यूस हो जाते हैं माइक्रोफिल्ट्रेशन के थ्रू। इसमें एक मेम्ब्रेन लग, लगती है, मेम्ब्रेन एक झिल्ली लगती है जिसकी साइज वन पॉइंट फाइव माइक्रोमीटर होती है और इसी के थ्रू जो है बैक्टीरिया की जो संख्या है उसको कम किया जाता है, रिड्यूस किया जाता है। तो ये क्लियरिफिकेशन एंड क्लियरिंग जो है पहली प्रोसेस है। क्या करते हैं इसमें, बैक्टोफिकेशन और माइक्रोफिल्ट्रेशन आता है, दोनों के नाम याद रखना, मेन तो यही है। बैक्टोफिकेशन क्या होता है, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से बैक्टीरिया को कम करना। माइक्रोफिल्ट्रेशन क्या होता है, तो इसमें माइक्रोफिल्ट्रेशन का मतलब यहाँ पे मेम्ब्रेन यूज होती है जिसकी वजह से हम बैक्टीरिया की संख्या या स्पोर्स को कम कर देते हैं। Now second one, homogenization. Homogenization homogenization ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे एग्जाम में क्वेश्चंस भी पूछा हुआ है, ठीक है। होमोजिनाइजेशन होता क्या है, देखो हम क्या करते हैं, जब हमारे खेत में बड़े बड़े ढेले होते हैं, बड़े बड़े पत्थर होते हैं, तो उसको क्या करते हैं, टीलेज इंप्लीमेंट का यूज करके उनको छोटे छोटे टुकड़े में बदल देते हैं। वैसे होमोजिनाइजेशन क्या होता है कि मिल्क, ये ग्लास है, ठीक है, ये क्या है, ग्लास है। इस ग्लास में क्या भरा है, ये मान लो यहाँ पे मिल्क भरा हुआ है, ठीक है, ये क्या है, मिल्क है। जब आपने देखा होगा, आप जो जिनके घर में फार्मिंग होती है या जिनके यहाँ एनिमल रेयरिंग होती है या जिनके घर में दूध आता है, जो जिनके घर में फार्मिंग भी नहीं होती और एनिमल रेयरिंग भी नहीं होती, उनके घर में दूध तो आता ही होगा। आप जब दूध पीते हो या चाय पीते हो, अगर आपने थोड़ी देर उसको रख दिया तो उसके ऊपरी सतह पर क्या होता है, इसकी ऊपरी सतह पर क्या होता है, यहाँ पे फैट, जिसको हम तरी बोलते हैं, फैट ग्लोबुल्स जो है वो उसकी एक लेयर बन जाती है, ठीक है। फैट ग्लोबुल्स की क्या बन जाती है, एक लेयर बन जाती है। अगर आप ग्लास में थोड़ी देर दूध रखा रहोगे, आपने ग्लास दूध गर्म करके आपको दिया गया पीने के लिए, आपने उसको थोड़ी देर रखा, तो ऊपरी सतह पर क्या बन जाती है, एक फैट की लेयर बन जाती है, फैट ग्लोबुल्स की लेयर बन जाती है। तो होमोजिनाइजेशन का मतलब यही है कि उस लेयर को बनने ना देना, मतलब कि जो फैट ग्लोबुल्स होता है उसको ये छोटे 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 टुकड़ों में तोड़ देता है, जिससे वो लेयर नहीं बनती है। Homogenization can be defined as process in which fat globules in milk are broken down. जो फैट ग्लोब्यूल्स से जो है लेयर्स बनती है उसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है to the size small enough to prevent the formation of creamy layer. ठीक है, इतने छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है कि वो क्रीमी लेयर नहीं बनती है। ठीक है, उसके लिए temperature sixty to sixty three degree Celsius रखा जाता है होमोजिनाइजेशन प्रोसेस के लिए। तो ये कुछ यहाँ पे देखो एक किस तरह की एक मशीन है, यहाँ से हम क्या करते हैं, मिल्क को देते हैं, ठीक है, फिट फिट करते हैं और होमोजिनाइजेशन होमोजिनाइज प्रोडक्ट यहाँ निकलता है। तो ये जो बड़े बड़े आप देख रहे हो पार्टिकल्स यहाँ से गए और बिल्कुल छोटे छोटे पार्टिकल के अंदर ये टूट गया। जब ये छोटे छोटे पार्टिकल के अंदर टूट जाता है तो ये क्रीमी लेयर नहीं बन पाती है। ठीक है, उसके बाद अगर आपको ग्लास में दूध दिया जाएगा तो आप कितनी भी टाइम रखो उस ऊपर लेयर नहीं बनेगी, उसी को बोलते हैं होमोजिनाइजेशन। और उसके लिए टेम्परेचर कितना रखा जाता है, sixty to sixty degree degree Celsius. Next pasteurization. Pasteurization क्या होता है? पाश्चराइजेशन एक ये भी एक प्रोसेस है। इसमें जो not only milk, जो भी पैकेज फूड होते हैं या नॉन पैकेज फूड होते हैं, जैसे मिल्क है ना, पैकेज फूड या नॉन पैकेज जो फूड होते हैं, फूड प्रोडक्ट होते हैं, उनको हीट दी जाती है, उनको हीट किया जाता है ताकि इनके अंदर जो पैथोजेनिक बैक्टीरिया होते हैं, जो हार्मफुल बैक्टीरिया होते हैं, उनको किल किया जा सके और इसके लिए लो टेम्परेचर पर इसको स्टरलाइज किया जाता है। इसी को बोलते हैं पाश्चराइजेशन। पाश्चराइजेशन का मतलब क्या हो गया कि जितने भी हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं, बैक्टीरिया है, उनको किल करना या उनको मिनिमाइज करना ताकि हम प्रोडक्ट की क्वालिटी को इंप्रूव कर सके, उसको स्पॉइल होने से बचा सके, उसको प्रिजर्व कर सके, उसकी सेल्फ लाइफ को बढ़ा सके, उसको बोलते हैं पाश्चराइजेशन। पाश्चराइजेशन की कई तरह की टाइप्स होते हैं। एक होता है बैच पाश्चराइजेशन, यहाँ होता है एल टी। एल टी का मतलब होता है low temperature and long time. Low temperature and long time. Low temperature मतलब एज कंपेयर टू नीचे आप जो मेथड देख रहे हो उसमें सिक्सटी डिग्री यहाँ पे सेंटीग्रेड टेम्परेचर रखा जाता है और तीस मिनट के लिए रखा जाता है, तो लो टेम्परेचर हो गया वो लंबे समय तक। बाकी यहाँ नीचे देखो टेम्परेचर ज्यादा है और टाइम कम है, तो इसको लो टेम्परेचर लॉन्ग टाइम पर रखा जाता है, उसको बोलते हैं बैच पाश्चराइजेशन, पाश्चराइजेशन मेथड या होल्डिंग पाश्चराइजेशन मेथड भी बोलते हैं। क्लियर है? आगे एक डायग्राम दिखाऊंगा, उसके अंदर आपने देखा होगा डेयरी फार्म पे एक राउंड सा ऐसा मशीन चलती है, है ना, उसमें पाश्चराइज किया जाता है और नीचे एक डायग्राम भी आपको मिलेगा। तो पाश्चराइजेशन का मतलब ही क्या है? पाश्चराइजेशन का मतलब ही यही है कि जो पैकेज फूड होते हैं या नॉन पैकेज फूड होते हैं उनकी सेल्फ लाइफ को बढ़ाना, उनके अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, पैथोजेनिक बैक्टीरिया है जो हार्मफुल होते हैं, जो दूध को खराब कर सकते हैं, स्पॉइल कर सकते हैं, उनको किल करना। उसके लिए इसको लो टेम्परेचर पे स्टरलाइज किया जाता है। लो टेम्परेचर कितना? सिक्सटी डिग्री सेल्सियस पर तीस मिनट के लिए कर रहे हैं तो उसको L T L T method या बेस्ट पाश्चराइजेशन मेथड कहते हैं। अगर बहत्तर डिग्री सेल्सियस पर आप पंद्रह सेकंड के लिए उसको अगर पाश्चराइज कर रहे हो, स्टरलाइज कर रहे हो, तो उसको high temperature short time pasteurization कहते हैं। ठीक है, और अगर आप एक सौ अड़तीस से एक सौ पैंतालीस डिग्री सेल्सियस पर उसको दो सेकेंड एक से पांच सेकंड तक अगर आप रख रहे हो तो उसको अल्ट्रा हाई टेम्परेचर स्टरलाइजेशन कहते हैं। क्लियर है? ये पाश्चराइजेशन की मेथड है जिससे हार्मफुल बैक्टीरिया को किल किया जाता है। याद रखना यहाँ पे इसका मेन पर्पज ही क्या है, किल हार्मफुल बैक्टीरिया, ताकि हम इसकी मिल्क की सेल्फ लाइफ को बढ़ा सके, उसको खराब होने से बचा सके, ठीक है, और लंबे समय तक स्टोर कर सके। नाउ ये देखो एस टी एस टी है, हाई टेम्परेचर शॉर्ट टाइम जो है पाश्चराइजेशन, इसके अंदर सिंगल प्लेट लगी होती है और flow plate and series of plate, तीन प्लेट से होकर वो गुजरता है, ठीक है। और बेस पाश्चराइजेशन में यहाँ पे देखो इस तरीके की मशीन होती है और यहाँ पे आपका वो लगा हुआ रहता है, यहाँ पे इस तरीके से उसको घुमाते रहते हैं टेम्परेचर देके साठ डिग्री सेल्सियस तीस मिनट तक, जिससे इसके अंदर जितने भी हार्मफुल बैक्टीरिया होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। क्लियर? Now तो होता है फोर्टिफिकेशन। फोर्टिफिकेशन आपने ऐसे भी सुना होगा, आपने फोर्टिफाइड राइस सुना होगा, फोर्टिफाइड राइस है ना, फोर्टिफाइड राइस। फोर्टिफाइड का मतलब क्या होता है? फोर्टिफाइड का मतलब होता है उसके जो प्रोडक्ट है उसके अंदर एडिशनल जो है न्यूट्रिएंट मिला देना। फोर्टिफाइड राइस के अंदर क्या किया गया था? फोर्टिफाइड राइस के अंदर यही किया गया था कि जो न्यूट्रिटिव पाउडर्स होते हैं वो उसको फोर्टिफाइड जो राइस था, फोर्टिफाइड राइस का मतलब ये है कि जो राइस को क्या किया, पहले तो उसका चूरा बनाया, पाउडर बनाया, पाउडर बनाने के बाद उसको क्या, उसके अंदर क्या डाला, न्यूट्रिएंट्स डाले, न्यूट्रिएंट डालने के बाद उसको वापस चावल का शेप दे दिया, राइस का शेप दे दिया, तो उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू बढ़ गई, उसको बोलते हैं फोर्टिफाइड राइस। समझ में आया? वैसे ही यहाँ पे फोर्टिफिकेशन करते हैं मिल्क का। फोर्टिफिकेशन का मतलब है, मान लो कि कोई मिल्क है, जैसे नेचुरली मिल्क है, आपने गाय से या भैंस से जो मिल्क लेके आए, आपने दूध निकाला, उसके अंदर आपने देखा कि यार इसमें न्यूट्रिएंट की कमी है, मान लो विटामिन डी नहीं है, विटामिन ए नहीं है, जिंक नहीं है, कैल्शियम नहीं है, इन सब की क्या है नेचुरली डिफिशियंसी आपको इसके अंदर मिली, तो आप क्या करोगे, इसके अंदर vitamin D, vitamin A, zinc, mineral जो है वो आप इसके अंदर क्या करोगे, एडिशनली ऐड करोगे। इस एडिशनली ऐड करने को ही बोलते हैं फोर्टिफिकेशन, ठीक है। Fortified milk that contain extra vitamin and mineral that are naturally found in milk significant amount are not naturally found in significant amount. मतलब एक जितनी उनके अंदर मात्रा होनी चाहिए उतनी अगर नहीं पाई गई तो हम क्या करते हैं, उसमें एक्स्ट्रा मिनरल और विटामिन ऐड कर देते हैं। जनरली क्या विटामिन डी और विटामिन ए किया ऐड किया जाता है। Milk can be fortified with the various nutrients including zinc, iron, folic acid, सारी चीज इसके अंदर मिलाई जाती है। इसी को बोलते हैं फोर्टिफाइड मिल्क। जैसे कि फोर्टिफाइड राइस होता है, मतलब वही है कि अगर उसके अंदर डिफिशियंसी है तो बाहर से आप डालो, मिलाओ उसके अंदर, उसकी क्वांटिटी को न्यूट्रिटिव बनाओ, न्यूट्रिटिव वैल्यू बढ़ाओ बढ़ाओ उसकी, उसी को बोलते हैं फोर्टिफिकेशन। क्लियर? फिर आता है डिहाइड्रेशन। लास्ट प्रोसेस है डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन मतलब है कि मिल्क को सुखाना, उसको ड्राई करना, उसके अंदर जो वाटर है उसको निकालना, रिमूव करना, सीधी सी बात है। इसको हम क्या बोल सकते हैं, डिहाइड्रेशन मतलब रिमूवल ऑफ वाटर। अब इसके तीन प्रोसेस है, स्प्रे ड्राइंग कर सकते हैं, ड्रम ड्राइंग कर सकते हैं या फ्रीज ड्राइंग करते हैं। देखो स्प्रे ड्राइंग में क्या करते हैं, स्ट्रिप ड्राइंग में क्या होता है, एक हीट चैम्बर होता है, एक हीटेड चैम्बर होता है, एक हीटेड चैम्बर होता है, उसमें इस मिल्क का क्या किया जाता है, स्प्रे किया जाता है। मिल्क क्या किया जाता है, स्प्रे किया जाता है। हीटेड चैम्बर में मिल्क का स्प्रे किया जाता है तो यहाँ पे क्या होता है, वाटर का क्या होता है, इवोपोरेशन हो जाता है। वाटर का क्या हो जाता है, इवापोरेशन हो जाता है। इवापोरेशन होने के बाद यहाँ क्या बचता है आपको, यहाँ बचता है आपका पाउडर्ड, पाउडर्ड मिल्क बच जाता है। मतलब यहाँ पे क्या होगा, डिहाइड्रेशन हो गया। स्प्रे ड्राइंग का मतलब ही क्या है, हीटेड चैम्बर होता है, हीटेड चैम्बर पर मिल्क को स्प्रे किया जाता है, जिससे जितना भी पानी होता है वो इवापोरेट हो जाता है, मतलब पानी जो है वो रिमूव हो जाता है और क्या बच जाता है, पाउडर्ड मिल्क बच जाता है। ठीक है, ये होता है स्प्रे वाली प्रोसेस में। ड्रम ड्रायर में क्या होता है, एक ड्रम होता है, ठीक है, इस टाइप का ड्रम होता है। इस ड्रम पे क्या होता है, मिल्क को, मिल्क की जो है थिन लेयर, थिन लेयर इस ड्रम पे डाली जाती है। मिल्क की थिन लेयर जो है इस ड्रम पे डाली जाती है। ठीक है, जब मिल्क की थिन लेयर इस ड्रम पे डाली जाती है तो यहाँ पे क्या होता है, मिल्क जब हीट होके यहाँ पे क्या होता है, वाटर इवोपोरेट हो जाता है। यहाँ पे भी क्या होता है, वाटर इवोपोरेट होता है, इवोपोरेट हो जाता है और क्या बन जाती है, एक पाउडर की लेयर बन जाती है उसी के ऊपर, पाउडर की लेयर बन जाती है। तो उसको हम क्या करते हैं, स्क्रैप कर देते हैं। स्क्रैप करते हैं मतलब जैसे आ, देखा होगा ना, जब अपन घर में मिठाई जमाते हैं तो उसको खुरपे से ऐसे उखाड़ते हैं, तो वैसे यहाँ पे ड्रम के ऊपर क्या है, ऐसी लेयर्स बन जाती है, है ना, उसकी ऐसी एक लेयर बन जाती है, पानी उड़ जाता है और एक लेयर बन जाती है। उस लेयर को अपन किसी चीज से ऐसे उखाड़ लेते हैं, उसको बोलते हैं स्क्रैप करना। तो ड्रम ड्राइंग में क्या होता है, ड्रम होता है, ड्रम के ऊपर क्या इस मिल्क की थिन लेयर डाली जाती है। ये हीटेड ड्रम रहता है, ड्रम क्या रहता है, हीटेड ड्रम रहता है, हीटेड ड्रम रहता है। इसके ऊपर इस मिल्क को डाला जाता है, लेयर को डाली जाती है, तो पानी इवापोरेट हो जाता है और वहां पर एक परत जम जाती है। उस परत को हम क्या करते हैं, स्क्रैप कर लेते हैं, तो हमें क्या मिल जाता है, पाउडर्ड मिल्क मिल जाता है। फ्रीजिंग क्या है, ये सेम एज ड्रम ड्रायर है, same as drum drying, drum drying process जैसा ही है ये, सेम ड्रम ड्राइंग प्रोसेस जैसा ही है, बस यहाँ पे क्या करते हैं, इन्वॉल्व करते हैं, इन्वॉल्व फ्रीजिंग। यहाँ पे क्या किया जाता है, फ्रीजिंग को इन्वॉल्व कर देते हैं, यहाँ पे फ्रीजिंग इन्वॉल्व कर देते हैं, मतलब जिससे क्या होता है उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू जो है वो मेंटेन रहती है, न्यूट्रिटिव वैल्यू खराब नहीं होती। जब अपन मिल्क को हीट करते हैं या उसको किसी हीटेड चैम्बर में डालते हैं तो उसकी न्यूट्रिटिव, कई सारे न्यूट्रिएंट है जो लॉस्ट हो जाते हैं, तो यहाँ पे फ्रीजिंग इन्वॉल्व करते हैं ड्रम ड्रायर के साथ, तो उसको फ्रीजिंग ड्रायर बोल देते हैं, जिससे न्यूट्रिटिव वैल्यू मेंटेन रहती है। तो तीन प्रोसेस है, क्लियर।
Now different category of heat treatment, अलग अलग कैटेगरी है ट्रीटमेंट हीट ट्रीटमेंट की। जैसे पाश्चराइजेशन में हमने पढ़ा L T L T method, sixty degree temperature रखते हैं और टाइम अठारह सौ सेकेंड, मतलब वही तीस मिनट तक रखते हैं, ठीक। S T S T method milk के लिए तो बहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड के लिए पंद्रह सेकंड के लिए रखते हैं। अगर उसी में अगर हमको क्रीम निकालना है तो मोर देन अस्सी डिग्री सेल्सियस पर रखते हैं और पंद्रह सेकंड के लिए रखते हैं, बस थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ा देते हैं मिल्क अगर क्रीम हमें निकालना है तो। थर्मिनाइजेशन करते हैं, थर्मिनाइजेशन में टेम्परेचर सत्तावन टू अड़सठ डिग्री सेल्सियस रखते हैं और पंद्रह सेकंड के लिए रखते हैं, क्लियर है। और इसको तुरंत दस डिग्री सेल्सियस पर वापस कूल भी किया जाता है, ठंडा भी किया जाता है, ठीक है, सॉरी चार डिग्री सेल्सियस पर, चार डिग्री सेल्सियस पर वापस इसको ठंडा भी कर दिया जाता है। स्टेरिलाइजेशन करते हैं पंद्रह डिग्री सेल्सियस पर एक सौ इक्कीस सेकंड के लिए। अल्ट्रा, ये हमने पढ़ चुके हैं, अल्ट्रा पाश्चराइजेशन करते हैं लगभग एक सौ अड़तीस एक सौ पैंतालीस डिग्री सेल्सियस पर दो से चार सेकंड तक, ये यहाँ पे नीचे आ गया, वो अल्ट्रा पाश्चराइजेशन है। और अल्ट्रा हाई टेम्परेचर पाश्चराइजेशन नीचे है, एक से पांच सेकंड तक इसको क्या किया जाता है, स्टेरिलाइज किया जाता है मिल्क को, क्लियर है। तो ये इंपॉर्टेंट वैल्यूज है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद आता है value added products of milk. Value added products मतलब कि मिल्क से क्या क्या चीजें हम बनाते हैं, उनके अंदर क्या क्या कंपोजिशन होता है। दो तरीके की होती है, एक तो नॉन फर्मेंटेड, ठीक है, नॉन फर्मेंटेड मतलब कि उसके अंदर कोई हम केमिकल या कोई एंजाइम वगैरह ऐड नहीं करते उसको बनाने के लिए। जैसे हम दही बनाते हैं तो उसके अंदर हम क्या करते हैं, खटाई या एसिड डालते हैं, ठीक है, बैक्टीरिया का इन्वॉल्वमेंट होता है, वो फर्मेंटेशन फर्मेंटेशन प्रोसेस के थ्रू होता है। नॉन फर्मेंटेड मतलब उसके अंदर कुछ नहीं करना हमें, कुछ अब मैकेनिकल या इक्विपमेंट के थ्रू हम वहां पे चेंजेस करते हैं, तो ये नॉन फर्मेंटेड प्रोडक्ट है। नॉन फर्मेंटेड प्रोडक्ट में आता है सबसे पहला स्किम्ड मिल्क। स्किम्ड मिल्क कुछ नहीं है, जो होल मिल्क होता है ना हमारा, उस होल मिल्क के अंदर से हमें सारा फैट निकाल लेना है, ठीक है। जो हमारा होल मिल्क होता है उस होल मिल्क में हम सेंट्रीफ्यूगल प्रोसेस या सेंट्रीफ्यूगेशन करके, सेंट्रीफ्यूगेशन फोर्स के थ्रू होल मिल्क के अंदर जितना भी फैट होता है, एस एन एफ होता है, वो हम निकाल लेते हैं, उसको हम बोलते हैं स्किम्ड मिल्क। जो स्किम्ड मिल्क होता है वो चिल्ड्रंस के लिए काफी बेनिफिशियल होता है। क्यों? क्योंकि जब हम फैट कम करते हैं तो कैलोरी बढ़ जाती है, ठीक है। जब कैलोरी बढ़ जाती है तो वो चिल्ड्रंस के लिए अच्छा होता है, उसके प्रोटीन कंटेंट उसके अंदर ज्यादा होता है। तो फैट कंटेंट इसके अंदर कितना रखते हैं, point one to point five percent, मतलब not more than point five percent fat, point five percent से ज्यादा इसके अंदर फैट नहीं होना चाहिए। स्किम्ड मिल्क यूजफुल है किसके लिए, बच्चों के लिए, चिल्ड्रंस के लिए। क्यों? क्योंकि इसके अंदर क्या हो जाता है, कैलोरी कम हो जाती है, फैट कम हो जाता है, प्रोटीन वैल्यू हाई रहती है, ठीक। फैट क्या होता है, जो जनरली चिल्ड्रंस होते हैं उनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम ऐसा होता है कि फैट को वो डाइजेस्ट नहीं कर पाते, इसलिए उनको लो कैलोरी या लो फैट का मिल्क प्रीफर किया जाता है। तो स्किम्ड मिल्क स्पेशली बच्चों को प्रीफर किया जाता है। मेनली आपको याद क्या रखना है, यहाँ पे फैट कंटेंट याद रखना, point one to point five percent fat content इसमें रखा जाता है। जो होल मिल्क होता है उसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के थ्रू जितना भी फैट है वो निकाल लिया जाता है।
नेक्स्ट आता है इवापोरेटेड मिल्क। इवापोरेटेड मिल्क वही है, मतलब यहाँ पे हमें क्या करना है, रिमूव वाटर, वाटर को रिमूव कर देना है, ठीक है। तो लगभग यहां से लगभग साठ परसेंट वाटर हम रिमूव कर देते हैं, साठ परसेंट वाटर इवापोरेट कर देते हैं, किसके अंदर से, मिल्क के अंदर से। और जो रॉ मिल्क होता है उसके लिए कितना टेम्परेचर कितना रखा जाता है, चौहत्तर टू सतहत्तर डिग्री सेल्सियस। मतलब अगर आप पानी उसके अंदर से रिमूव कर रहे हो तो रिमूव कैसे कर रहे हो, उसको हीट दोगे, हीट दोगे तो वाटर जो इवापोरेट होगा, हीट कितना देना है, चौहत्तर टू सतहत्तर डिग्री सेल्सियस हीट देंगे तो उसके अंदर से वाटर जो है इवापोरेट होना शुरू हो जाएगा। फिर उसके अंदर हम कुछ fortified with the vitamin D, मतलब जब हम इवापोरेट करेंगे, इवापोरेट करने के बाद उसके अंदर कुछ हम फोर्टिफाइड करेंगे। फोर्टिफाइड मतलब कुछ एडिशनल न्यूट्रिएंट उसके अंदर मिलाते हैं, तो विटामिन डी उसके अंदर मिलाते हैं, होमोजिनाइज करते हैं। होमोजिनाइज का मतलब हमने बताया भी क्या होता है। इसको फिर क्या करते हैं, कैन के अंदर, स्टरलाइज can के अंदर फिल कर देते हैं। स्टरलाइज फिल करते हैं किस टेम्परेचर पर, एक सौ अठारह डिग्री डिग्री सेल्सियस पर पंद्रह मिनट तक उसको कूल किया जाता है, जब उसको कैन के अंदर स्टरलाइज किया जाता है, भरा जाता है, ठीक है। तो इवापोरेटेड मिल्क क्या हो गया कि वाटर को रिमूव करना मिल्क के अंदर से, लगभग साठ परसेंट वाटर रिमूव करते हैं। उसके लिए टेम्परेचर कितना रखते हैं, चौहत्तर से सतहत्तर डिग्री रखते हैं। फिर इसको कैन के अंदर फिल करते हैं, फिल करने के बाद इसको ठंडा किया जाता है, एक सौ अठारह डिग्री सेल्सियस पर स्टरलाइज किया जाता है और पंद्रह मिनट तक इसको रखा जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा स्टैंडर्डाइज मिल्क। स्टैंडर्डाइज मिल्क का मतलब ये है, इसको प्रोसेस कैसे किया जाता है। देखो मिल्क है, इसमें फैट और एस एन एफ लेवल को चेक करते हैं पहले, फिर प्री हीटिंग करते हैं इसको चालीस डिग्री सेल्सियस पर प्री हीटिंग करते हैं। फिर क्या करते हैं, क्लेरिफिकेशन, मतलब वही बैक्टोफिकेशन करेंगे, माइक्रोफिल्ट्रेशन करेंगे और स्टैंडर्डाइजेशन कर देंगे, मतलब चार पॉइंट पाँच परसेंट इसके अंदर फैट और आठ पॉइंट पाँच परसेंट एस एन एफ रखा जाता है। मतलब जिस मिल्क के अंदर चार पॉइंट पाँच परसेंट क्या है, फैट है, आठ पॉइंट पाँच परसेंट एस एन एफ है, उसको स्टैंडर्डाइज मिल्क कहा जाता है। कैसे बनता है, तो पहले इसको मिल्क को क्या करेंगे, प्री हीट करते हैं तीस से चालीस डिग्री सेल्सियस पर, फिर उसके अंदर फिल्ट्रेशन मतलब वही माइक्रो फिल्ट्रेशन या बैक्टोफिकेशन किया जाता है और उसके बाद इसका स्टैंडर्डाइजेशन मतलब चार पॉइंट पाँच डिग्री इसमें फैट और आठ पॉइंट पाँच परसेंट इसमें क्या रखा जाता है, एस एन एफ रखा जाता है। कैसे बनाया जाता है, कैसे किया जाता है, स्टैंडर्डाइज कैसे किया जाता है, देखो बफेलो मिल्क होता है, बफेलो मिल्क होता है उसमें लगभग छह से लेकर बारह परसेंट तक फैट अपने देखने को मिलता है। और स्किम्ड मिल्क होता है, स्किम्ड मिल्क होता है उसमें point one to point five percent, ठीक है। मान लो मैंने यहाँ पे पांच लीटर जो है, फाइव लीटर जो है बफेलो मिल्क लिया, ठीक। और मैंने क्या ले लिया, मान लो पांच लीटर मैंने यहाँ पे स्किम्ड मिल्क ले लिया, ठीक है। अब इसमें हमको मालूम है इसमें लगभग छह परसेंट तक फैट होता है और इसमें हमको मालूम पॉइंट वन परसेंट। जब इन दोनों को मिलाएंगे तो क्या होगा, फैट परसेंट कम हो जाएगा। क्या होगा, फैट परसेंट कम हो जाएगा। तो इस तरीके से इसका फैट परसेंट लेवल लाया जाता है फोर पॉइंट फाइव और S N F eight point five percent. इसी को हम बोल देते हैं स्टैंडर्डाइज मिल्क। तो ये मिक्सर होता है बफेलो मिल्क और स्किम्ड मिल्क का। नेक्स्ट आता है toned milk. Toned milk generally आपने देखा हो मार्केट से आप खरीदने परचेस करने जाते हो तो आपको टोन्ड मिल्क भी मिलता है, डबल टोन्ड मिल्क भी मिलता है। टोन्ड मिल्क का मतलब क्या है, उसके अंदर fat percentage, S N F percentage कम कर दिया जाता है। कम कैसे किया जाता है, उसके अंदर भी वाटर, उसके अंदर हम क्या मिला देते हैं, वाटर मिला देते हैं, ठीक है। जो होल मिल्क होता है, skimmed milk powder to whole milk. तो जो milk obtain from additional of addition of water and skimmed milk to water whole milk. तो जो होल मिल्क होता है हमारा, जिसके अंदर हम कोई भी चेंजेस नहीं करते, उस होल मिल्क के अंदर हम एक तो वाटर ऐड करते हैं, साथ में स्किम्ड मिल्क ऐड करते हैं, ठीक है। ये दोनों ऐड कर देते हैं, जिससे क्या होता है जो फैट है वो परसेंटेज कम हो जाता है। कितना कर देते हैं, तीन परसेंट तक कर देते हैं और S N F eight point five percent तक कर देते हैं। तीन परसेंट तक कर देंगे तो टोन्ड मिल्क, और अगर वन पॉइंट फाइव परसेंट तक कर देंगे तो वो डबल टोन्ड हो जाएगा, याद रखना। होल मिल्क, होल मिल्क में हमने पढ़ा है अगर भैंस का है तो कितना होना चाहिए, सिक्स परसेंट फैट होना चाहिए, और गाय का है तो फोर पॉइंट फाइव परसेंट क्या होना चाहिए, फैट होना चाहिए। जब हम उसको वाटर मिलाएंगे, स्किम्ड मिल्क मिलाएंगे तो ये दोनों कम होगा, मतलब कितना कर देंगे, तीन परसेंट कर देंगे तो टोन्ड मिल्क, और अगर फैट वन पॉइंट फाइव percent कर दिया तो डबल टोन्ड मिल्क। क्लियर है। नेक्स्ट वही है, डबल टोन्ड मिल्क मतलब वही फैट अगर हमने वन पॉइंट फाइव परसेंट कर दिया और S N F eight point five to nine percent कर दिया तो ये डबल टोन मिल्क हो जाता है। डबल टोन मिल्क का मतलब वही है, समझ में आना, ध्यान रखना। वाटर ऐड करेंगे और स्किम्ड मिल्क ऐड कर देंगे किसके अंदर, जो होल मिल्क है उसके अंदर, तो ऑटोमेटिक क्या होगा, फैट परसेंटेज कम हो जाएगा। कितना कम, तीन परसेंट टोन्ड मिल्क में, one point five percent double tone milk में, ठीक है। फिर नॉन फर्मेंटेड प्रोडक्ट में नेक्स्ट है रिकॉन्स्टिट्यूएंट नेक्स्ट रिकॉन्स्टिट्यूएटेड मिल्क या रिकम्बाइंड मिल्क, दोनों सिमिलर है, दोनों में जस्ट डिफरेंट क्या है, यहां पे whole milk powder into water, यह रिकॉन्स्टिट्यूएटेड मिल्क जो होता है वाटर के अंदर जो होल मिल्क पाउडर होता है वो मिलाया जाता है। उसका प्रोपोर्शन वन पार्ट क्या रखा जाता है पाउडर, और सेवन टू एट पार्ट रखा जाता है, मतलब one is to eight part में पाउडर और वाटर मिला दिया जाता है। मतलब जो होल मिल्क से बना हुआ पाउडर है वो उसके साथ आठ पार्ट जो है, आठवां हिस्सा जो है पानी का मिला दिया जाता है, जिससे बनता है रिकॉन्स्टिट्यूएटेड मिल्क। यहाँ इस तरीके से प्रोसेस है, इसके अंदर पानी भी मिला देंगे और होल मिल्क पाउडर भी मिला देंगे, जिससे क्या मिल जाएगा, reconstituted milk. Same recombined milk क्या होता है, रिकम्बाइंड मिल्क में तीन परसेंट तक फैट रखी जाती है, एट पॉइंट फाइव परसेंट तक एस एन एफ रखा जाता है, जैसे टोन्ड मिल्क में।
यहाँ पे क्या करते हैं, butter oil, skimmed milk powder, water, ये सारी चीजें मिला मिला दी जाती है। मतलब इसमें अंदर मिल्क पाउडर भी मिलाते हैं, वाटर भी मिला देते हैं, फैट भी मिला देते हैं, हीट और क्या सारी चीजें मिला देते हैं, स्किम्ड मिल्क भी मिला देते हैं, बटर ऑयल भी मिला देते हैं, सबको मिला दिया जाता है। और उसके बाद जो मिल्क बनता है उसको हम क्या बोल देते हैं, कंबाइंड मिल्क। बस उसके अंदर आपको याद क्या रखना है, इसके अंदर तीन परसेंट फैट और eight point five percent S N F रखा जाता है। क्लियर? कंबाइंड से समझ में आ रहा है, सारी चीज मिला दो। और अदर प्रोडक्ट क्या है, फिल्ड मिल्क होता है, फ्लेवर्ड मिल्क होता है, क्रीम होता है, आइसक्रीम होता है, सारे जो है और भी ये जो है नॉन फर्मेंटेड में आते हैं। इंपॉर्टेंट नहीं इतना, बट याद रखना। फिल्ड मिल्क मतलब वही वेजिटेबल ऑयल के साथ मिला दिया जाता है। फ्लेवर्ड मिल्क मतलब इसमें चॉकलेट वगैरह मिला दी जाती है, ठीक है। क्रीम मतलब प्योरी, जैसे मैंने बताया अभी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के थ्रू उससे क्या क्रीम हम निकाल लेते हैं। आइसक्रीम जो है मिल्क से जो आइसक्रीम बनती है वो, तो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इसका नाम याद रखना। नेक्स्ट हम बात करेंगे फर्मेंटेड प्रोडक्ट। फर्मेंटेड प्रोडक्ट मतलब कि यहाँ पे एंजाइम वगैरह का यूज करके, ठीक है, एंजाइमेटिक प्रोसेस से जो बनता है। बटर, बटर के अंदर फैट कंटेंट जो है जनरली कितना, अस्सी परसेंट, ये ध्यान रखना, लीगली अप्रूव्ड है, लीगली अप्रूव्ड है कि अस्सी परसेंट से कम फैट परसेंटेज नहीं होना चाहिए बटर के अंदर, ठीक है। बटर जैसे आप अमूल बटर खाते हो, यूज करते हो। स्वीट्स और क्रीम से बनता है, किससे बनता है, क्रीम से ही बनता है। जो क्रीम हम निकालते हैं अभी फर्मेंटेड वाली, उसी क्रीम में कुछ और एडिशनल एंजाइमेटिक प्रोसेस डाल के बटर बनाया जाता है। अस्सी परसेंट उसके अंदर फोर्स क्या होता है। इस क्रीम को पाश्चराइज किया जाता है बासठ पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस पर तीस मिनट तक। उसके बाद इसको ठंडा कर लिया जाता है तो क्या बन जाता है, बटर। मतलब कि जो क्रीम हम निकालते हैं उसको बासठ डिग्री सेल्सियस पर पाश्चराइज करो, तीस मिनट तक रखो, उसको तीस मिनट तक पाश्चराइज करो, उसके बाद उसको ठंडा करो, बटर बन जाएगा, ठीक है। Cream in then allow to ripen इक्कीस degree Celsius for the several hours for the fermentation to take place. मतलब इक्कीस डिग्री सेंटीग्रेड तक उसको कई घंटों तक रखा जाता है, फर्मेंटेशन प्रोसेस पर रखा जाता है, तब जाके ये बनता है। मेन चीज क्या है यहाँ पे, I am P चीज यही है कि बटर के अंदर फैट परसेंटेज कितना रखा जाता है, अस्सी परसेंट रखा जाता है। क्लियर। फिर आता है घी। Ghee is a clarified butter fat percent prepared from cow और बफेलो मिल्क। ये भी काउ और बफेलो मिल्क से बनता है और इसके अंदर जो मिल्क फैट होता है निन्यानवे पॉइंट नौ नौ, निन्यानवे से लेके निन्यानवे पॉइंट पाँच, मतलब इसमें पॉइंट फाइव परसेंट क्या होता है, वाटर बोल सकते हैं या मॉइस्चर बोल सकते हैं, ठीक है। वही पॉइंट फाइव परसेंट मॉइस्चर इसके अंदर रखा जाता है और इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। क्लियर है, घी के बारे में सभी लोग जानते हैं, ठीक। उसके बाद और फर्मेंटेड प्रोडक्ट जैसे श्रीखंड हो गया, चीज हो गया, रबड़ी हो गई, खोआ हो गया। खोआ के बारे में अलग से एक लेक्चर और जब होगा लास्ट लेक्चर उसके बारे में, खोआ के बारे में, इसके कंपोजिशन के बारे में बताऊंगा कि काउ के अंदर कितना होता है, भैंस के अंदर कितना होता है, क्या क्या उसके अंदर कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। कलाकंद हो गया, गुलाब जामुन हो गया, ठीक है, सैंडल्स हो गया, छेना हो गया, ये भी क्या है, फर्मेंटेड प्रोडक्ट है। तो इनके नाम आपको याद रखना है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से।
अब कुछ मिल्क के फैक्ट हैं, जैसे कि मैंने बोला था कि पहले क्वेश्चंस करेंगे फिर लेक्चर लेंगे, then कुछ फैक्ट पे बात करेंगे। तो फैट परसेंटेज इन रबड़ी, रबड़ी में कितना परसेंट फैट होता है, तो ट्वेंटी परसेंट फैट होता है। क्लियर है? ये ऐसे क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो फैक्ट के थ्रू हम इसको कवर कर रहे हैं। सॉफ्ट टाइप का जो चीज होता है उसको क्या कहते हैं, उसको कोटेज कहा जाता है। ठीक है। Cheese is milk product made by, cheese एक मिल्क प्रोडक्ट है, किसके द्वारा बनता है, तो रेनिन कोगुलेशन से ये बनता है। ठीक है, इस प्रोसेस को याद रखना है। Test is conducted to determine the number of bacteria in milk. तो क्या करते हैं, एम बी आर टेस्ट। अगर बैक्टीरिया की संख्या हमें पता करना है मिल्क के अंदर कितनी है, तो एम बी आर टेस्ट मतलब मिथाइल ब्लू रिडक्शन टेस्ट। क्या होता है एम बी आर मतलब methyl blue reduction test. Khoa made from one litre of buffalo milk, एक लीटर बफेलो मिल्क से दो सौ तीस ग्राम खोआ बनता है। Relative density of colostrum, colostrum की रिलेटिव डेंसिटी कितनी होती है, तो one point zero five zero से वन पॉइंट जीरो एट जीरो होती है, मिल्क से ज्यादा होती है। ठीक है। Butyrometer is used to determine fat. Butyrometer का यूज किया जाता है किसको मेजर करने के लिए, डिटरमाइन करने के लिए, फैट को डिटरमाइन करने के लिए। सी एल आर का मतलब क्या होता है मिल्क के संबंधित? सी एल आर एक रीडिंग आती है, जब आप दूध देने जाते हो डेयरी पे तो सी एल आर लिखा होता है, उसका मतलब क्या होता है, करेक्टेड लेक्टोमीटर रीडिंग होती है। वो लेक्टोमीटर की रीडिंग कितनी होती है, तो जीरो से चालीस लेक्टोमीटर की रीडिंग होती है। Fat content in legally approved butter must not less than, देखो मैंने बताया ना कि बटर में अस्सी परसेंट से कम क्या होना चाहिए, फैट परसेंटेज नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन है which of the which is the process of separation of micro organism by centrifugal force. तो कौन सा ऐसी प्रोसेस है जिसमें हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्या करते हैं, डिटेक्ट करते हैं या उसको क्या करते हैं, अलग करते हैं, सेपरेट करते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन है microfiltration, homogenization and bactofugation, fortification, none of this. तो ये जो इसका पिछला लेक्चर था उसमें हमने पढ़ा था पाश्चराइजेशन प्रोसेस, उसके अंदर हमने क्लेरिफिकेशन पढ़ा था, होमोजिनाइजेशन पढ़ा था, पाश्चराइजेशन पढ़ा था, फोर्टिफिकेशन पढ़ा था, डिहाइड्रेशन पढ़ा था। तो सबसे पहला जो क्लेरिफिकेशन वाला पॉइंट था उसमें हमने पढ़ा था दो चीजें, एक होता है बैक्टोफिकेशन, एक हमने पढ़ा था बैक्टोफिकेशन, एक होता है माइक्रोफिल्ट्रेशन। ठीक है, तो बैक्टोफिकेशन से ही समझ में आ रहा है, बैक्टोफ्यूगेशन मतलब हो गया, एक तो हो गया बैक्टीरिया और फ्यूगेशन का मतलब हो गया सेंट्रीफ्यूगल, है ना। तो यहाँ ये एक ऑप्शन है, ऑप्शंस करेक्ट ऑप्शंस क्या है, बैक्टोफ्यूगेशन। बैक्टोफ्यूगेशन करेक्ट आंसर क्यों है कि बैक्टोफ्यूगेशन ऐसी प्रोसेस है जिसमें हम जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसको हम बैक्टीरिया बोल सकते हैं, कुछ स्पोर्स होते हैं, उनको अलग करते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से, और इसके अंदर टेम्परेचर रखा जाता है पचपन टू साठ डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर रखा जाता है इस प्रोसेस के दौरान। क्लियर है, निन्यानवे परसेंट तक जो है माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो यहाँ पे सेपरेट हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, Which is the process in which fat globules in milk are broken down to a size small to prevent the formation of a creamy layer. तो ऐसी कौन सी प्रोसेस है जिसके अंदर जो फैट होता है, फैट मतलब कि जब आप गिलास का दूध, ठीक है, एक मान लो एक ग्लास ऑफ मिल्क है यहाँ पे, तो यहाँ पे ऊपरी लेयर, ऊपरी सतह पर क्या बन जाती है, एक लेयर बन जाती है, क्रीमी लेयर बन जाती है। क्या बन जाती है, एक क्रीमी लेयर बन जाती है। अगर ये मिल्क का जो है ग्लास है आपका, ये आपने गर्म करने के बाद थोड़ी देर इसको अगर रखा है, है ना, तो रखते हो तो आपने देखा होगा ऊपर एक क्रीमी लेयर बन जाती है। तो वो क्रीमी लेयर को तोड़ने के लिए, उसको छोटे छोटे पार्टिकल में डिवाइड करने के लिए कौन सी प्रोसेस यूज होती है, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? Microfiltration, homogenization, bacterification, fortification, none of this. तो वो कौन सी प्रोसेस है जिसमें हम जो क्रीमी लेयर बन जाती है ऊपर, जैसे कोई ग्लास का दूध है उसके ऊपर क्रीमी लेयर बन जाती है, तो उनको छोटे छोटे टुकड़ों में बांट दो ताकि वो क्रीमी लेयर ना बने, उसको हम कहते हैं होमोजीनेशन। होमोजीनाइजेशन होमोजीनाइजेशन एक प्रोसेस है जिसके अंदर हम छोटे छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड कर देते हैं क्रीमी लेयर को, उसके बाद जो है क्रीमी लेयर नहीं बनती है। क्या आंसर है? होमोजीनाइजेशन। ठीक है, होमोजीनाइजेशन के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है temperature required for H T S T pasteurization method for making cream. H T S T का मतलब क्या हो गया यहाँ पे? एच टी एस टी का मतलब हो गया high temperature, high temperature short time, high temperature पर शॉर्ट टाइम के लिए। अब कितना टेम्परेचर शॉर्ट टाइम, तो हम लगभग पंद्रह सेकंड तक इसमें रखते हैं, पंद्रह सेकंड तक। पूछा क्या है यहाँ पे? टेम्परेचर। किसके लिए पूछा है? क्रीम के लिए। याद रखना मेकिंग मिल्क के लिए नहीं पूछा है, क्रीम के लिए पूछा है। क्रीम बनाने के लिए कितना टेम्परेचर रखते हैं? मिल्क देखो तिरसठ हम रखते हैं किसके लिए? बैच मेथड, मतलब एल टी एस टी के लिए, एल टी एल टी के लिए, ठीक है। लार्ज टेम्परेचर रखते हैं और लो टेम्परेचर रखते हैं लॉन्ग टाइम के लिए, लो टेम्परेचर लॉन्ग टाइम के लिए तिरसठ। ये हम रखते हैं मिल्क के लिए, एस टी एस टी करते हैं इसमें, H T S T but milk के लिए बहत्तर। क्लियर है? और ये तो आ जाएगा यू एच टी के लिए, लगभग अल्ट्रा हाई टेम्परेचर के लिए। तो आंसर क्या हमारा? Less than more than eighty degree Celsius. अगर क्रीमी क्रीम बनाना है हमको और S T S T method, pasteurization method use करना है तो more than eighty degree Celsius use करते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है which one is correct for fat content in standardized milk, toned milk, recombined milk और डबल मिल्क। तो फैट का जो कौन सा इसमें से ऑप्शन जो है सही है इनके लिए? स्टैंडर्डाइज्ड मिल्क में कितना होता है, स्टैंडर्डाइज्ड मिल्क में कितना होता है, then पूछा है टोन्ड मिल्क में कितना होता है, then recombined milk में कितना होता है, एंड डबल टोन्ड मिल्क के अंदर कितना होता है। फर्स्ट में दिया है four three three one point five. देखो मैं बता दूं स्टैंडर्डाइज्ड मिल्क में कितना होता है, Four point five percent fat होता है तब हम उसको स्टैंडर्डाइज बोलते हैं। टोन्ड मिल्क की बात करें तो थ्री परसेंट फैट होता है, ठीक है। रिकम्बाइंड मिल्क में भी थ्री परसेंट फैट होता है और डबल टोन्ड मिल्क में टोन्ड मिल्क का आधा हो जाएगा वन पॉइंट फाइव। तो कौन सा करेक्ट मैच कर रहा है? सी वाला ऑप्शन देखिए, four point five, three, three और वन पॉइंट फाइव, ये करेक्ट सीक्वेंस है। ये मैंने एक साथ इसलिए ले लिया ताकि आप पूरा का पूरा रिवाइज कर सको एक ही क्वेश्चन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fat content of legally approved butter must not be less than. मतलब फैट, बटर का जो फैट होता है वो कितना परसेंट से कम नहीं होना चाहिए, मतलब इतना परसेंट तो उसमें होना ही चाहिए, ये लीगली अप्रूव्ड है या इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग है। Sixty percent, forty percent, twenty percent, eighty percent, seventy percent. तो हमने पढ़ा है कि अस्सी परसेंट से कम नहीं होना चाहिए फैट बटर के अंदर। क्लियर है? तो ये लास्ट लेक्चर के जो कुछ क्वेश्चन है जिससे हम लास्ट लेक्चर को रिवाइज कर सकते हैं और वहां से क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, ये चीजें हमने यहाँ पे डिस्कस करी। यहाँ पे हम शुरू करेंगे अब मिल्किंग। मिल्किंग क्या होता है और मिल्किंग मेथड के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करते हैं मिल्किंग। मिल्किंग जो एक काफी एक क्रिटिकल और एक लेबरियस प्रोसेस है, है ना। मिल्क को निकालना वेरी क्रिटिकल और एक लेबरियस प्रोसेस होती है, ठीक है, ध्यान रखना। अब मिल्किंग जो है हम कब कितनी बार करते हैं? ट्वाइस ए डे करते हैं। कितनी बार करते हैं? ट्वाइस ए डे, दिन में दो बार की जाती है, ठीक है। काव या बफेलो जो भी हो, मिल्किंग हम कब कब करते हैं? तो दिन में दो बार करते हैं। लेकिन ऐसा प्रूव किया गया है, ये प्रूव्ड है कि अगर थ्राइस ए डे किया जाए, थ्राइस ए डे अगर मिल्किंग किया जाए तो टेन टू फिफ्टीन परसेंट जो है मिल्क यील्ड वो इंक्रीज होती है। मिल्क यील्ड जो है वो इंक्रीज हो जाती है टेन टू फिफ्टीन परसेंट, ठीक है। नॉर्मली जो है दिन में दो बार मिल्किंग की जाती है, लेकिन अगर हम दिन में तीन बार मिल्किंग करें तो ten to fifteen percent milking increase हो जाती है। अब एक पूरी मिल्किंग जो परफॉर्म होती है, ठीक है, जो कंप्लीट मिल्किंग प्रोसेस है या कंप्लीट मिल्किंग प्रोसेस है वो कितने टाइम में कंप्लीट हो जाती है? मतलब अगर आप एक एनिमल की मिल्किंग कर रहे हो तो कितने टाइम के अंदर जो है पूरा मिल्क जो है निकल जाता है या जो मिल्कर है वो निकाल लेता है। तो जो फाइव टू टेन या फाइव टू सेवन मिनट जो है वो एक स्टैंडर्ड टाइम है। इस फाइव टू सेवन मिनट के अंदर जो है किसी भी प्रकार का एनिमल हो, स्पेशली काउ के अंदर या बफेलो के अंदर मिल्किंग हो जाती है। तो ये टाइम आपको याद रखना है कि फाइव टू सेवन, अगर एक ही डाटा पूछा जाए तो सेवन, ऑप्शंस में अगर सिंगल ऑप्शंस हो तो सेवन मिनट जो है लगते हैं पूरे मिल्किंग परफॉर्म होने में, पूरा मिल्क निकालने में सात मिनट का समय लगता है, ठीक है। दिन में तीन बार निकालेंगे तो ten to fifteen percent yield बढ़ जाती है। अब मिल्किंग मेथड की बात करें तो तीन मेथड्स है यहाँ पे, ठीक है।
तीन मेथड्स हैं। पहली है natural milking, second manual milking और थर्ड है मशीन मिल्किंग या मैकेनिकल मिल्किंग जिसको बोलते हैं। नेचुरल मिल्किंग का क्या मतलब है, नेचुरल टेक्निक का क्या मतलब है कि जो एनिमल का जो काफ है, बच्चा है, ठीक है, उसको अलाउ कर दो मिल्क, वो क्या करेगा, मिल्क को पी लेगा, ठीक है, मिल्किंग के लिए उसको अलाउ करेंगे। तो काफ सकलिंग का मतलब ही यही है कि जब हम दूध को मिलकर ना निकाल के हम उसी के बच्चे को अलाउ कर देते हैं मिल्किंग के लिए, तो उसको हम बोल देते हैं नेचुरल टेक्निक या काफ सकलिंग, ठीक है। हम दूध यूज नहीं करेंगे, बच्चा पूरा पी लेगा एनिमल का। दूसरा आता है मैनुअल टेक्निक। मैनुअल टेक्निक में हैंड मिल्किंग आता है। हैंड मिल्किंग में चार मेथड्स होती है, है ना। एक होती है फिस्टिंग, कैसे करते हैं फिस्टिंग वगैरह सारी चीजें बताऊंगा। दूसरा होता है नकलिंग, ठीक है, नकलिंग होता है। फिर होता है स्ट्रिपिंग, स्ट्रिपिंग के बाद आता है हमारा फुल हैंड। ये चार मेथड्स है, इसमें से बेस्ट रिकमेंडेड मेथड मानी जाती है फुल हैंड को, उसके बाद स्ट्रिपिंग को। मैकेनिकल में मशीन मिल्किंग आता है। अब वन बाय वन डिस्कस करेंगे, फिस्टिंग कैसे करते हैं, नकलिंग कैसे करते हैं, स्ट्रिपिंग कैसे करते हैं एंड फुल हैंड मेथड कैसे करते हैं, कौन सी मेथड जो है रिकमेंडेड है इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग, और डायग्रामेटिक थोड़ा सा देखेंगे किस तरीके से मिल्किंग की जाती है। अब यहाँ पे कुछ प्रिंसिपल है, है ना, मिल्किंग हर कोई नहीं कर सकता। प्रिंसिपल्स क्या है? प्रिंसिपल्स का मतलब यह है कि मिल्किंग किस तरीके से की जाती है, है ना। कोई भी जाके ऐसा नहीं कि वो जो है मिल्किंग करना शुरू कर देगा, नहीं, एक प्रोसेस होती है। ये जो मिल्किंग की एक पूरी प्रोसेस दी हुई है यहाँ पे, मतलब क्या दिया है कि teats cross wise left fore and right hind are right fore and left hind. मतलब कुछ मत समझो इसका क्या लिखा है, सीधा सा समझो, मैं बताता हूं, ठीक है। ठीक है, ये है टीट, जस्ट समझना, ये टीट, मान लो ये फर्स्ट और ये थर्ड, ये क्या है, राइट साइड, ठीक है, एंड सेकंड और ये फोर्थ, ये है लेफ्ट साइड, ठीक है, right sides, right sides and left sides, clear है, चार है। तो इस तरीके आप समझ लीजिए कि ये दो राइट साइड्स और दो लेफ्ट साइड्स, क्लियर है, दो राइट साइड और दो लेफ्ट साइड्स। तो क्रॉस मिल्किंग का क्या मतलब है कि फर्स्ट वाले और थर्ड वाले को पहले उसमें से आप मिल्किंग निकालेंगे। क्रॉस वाइज का मतलब है कि इस तरीके से पहले वन का मिल्किंग आपने की, फिर उसके बाद थ्री का मिल्किंग की, पहले वन का then three का, ठीक, फिर इन दोनों को छोड़ने के बाद फिर टू का आप करेंगे और फिर फोर का करेंगे, तो क्रॉस वाइज हो जाएगा। क्रॉस वाइज मतलब अगर मैं बोलूं कि अगर यहाँ पे क्या रखा है, बकेट रखा है, ठीक है, अगर यहाँ बकेट रखा है तो पहले वन से आएगा, then किससे आएगा, थ्री से, तो ये क्रॉस वाइज हो गया। ठीक है, अगर यहीं पे अगर बकेट रखा है तो फिर टू से आएगा, then four से आएगा। तो इस तरीके से cross wise milking, cross wise milking मतलब इस तरीके से मिल्किंग होगी, इस तरीके से मिल्किंग होगी। आपने अगर किसी घर में एनिमल्स है और उन अगर वहां पे मिल्किंग होती हो तो आप देखना कि जब मिल्किंग की जाती है तो क्रॉस वाइज पहले, क्रॉस वाइज मतलब एक इस तरफ से आएगा, then एक इस तरफ से आएगा, ठीक है, फिर then इस तरफ से आएगा, then इस तरफ से आएगा। तो दो दो, पहले राइट साइड लेफ्ट साइड दोनों टीथ का यूज किया जाता है। समझ में आया होगा I think. ठीक है, अगर ये बकेट है और अगर वन टू थ्री फोर अगर यहाँ पे टीथ है तो क्रॉस वाइज मतलब कि पहले इसका निकाला, फिर इसका निकाला, फिर इसका निकाला, then इसका निकाला, इस तरीके से क्रॉस वाइज। तो फर्स्ट पॉइंट का मतलब यही है। ठीक है, सेकंड पॉइंट की बात करें कि फोर क्वार्टर टीथ टुगेदर। अब यहाँ पे ये एग्जांपल भी दिया हुआ है कि यहाँ पे अगर, ठीक है, one two three and four है, तो जो लेफ्ट साइड्स वाले हैं, ठीक है, लेफ्ट साइड्स वाले, इन दोनों को एक साथ एक साथ पुश करना है, एक साथ मिल्किंग करना है, क्रॉस वाइज नहीं करना है पहले इसका निकाला फिर इसका निकाला, इसका निकाला, इसका निकाला, ऐसे नहीं, दोनों को एक साथ। तो क्या आ जाएगा, फोर क्वार्टर टुगेदर। फिर आ जाएगा हाइंड क्वार्टर, जो पीछे वाले टीथ है उनको एक साथ एक साथ हमें मिल्किंग करना है, तो वो हो जाएगा। अब ये तीन प्रोसेस हम करते हैं। पहले तो क्या हो गया, क्रॉस वाइज मतलब one two three and four, इस तरीके से करते हैं। ठीक है, फिर एक साथ फोर क्वार्टर को, ठीक है, फिर एक साथ हाइंड वाले क्वार्टर को। अब यहाँ पे फोर पॉइंट क्या दिया हुआ है कि वो टीथ को, वो टीथ से मिल्किंग सबसे पहले करना है जो थोड़ा सा डिस्टेंस टाइप का, डिस्टिंक्ट टाइप का, मतलब अलग टाइप से दिख रहा है, थोड़ा विकृत आकृति हो गई उसकी, है ना। तो हम सबसे पहले उसकी मिल्किंग क्यों करेंगे, क्योंकि अगर हो सकता है उसकी मिल्किंग में कोई भी प्रॉब्लम्स हो या कलर चेंजेस हो या कुछ भी हो तो हमें पता चल जाएगा। तो जो डिस्टिंक्ट टाइप का है या जो जिसकी आकृति अलग टाइप की दिख रही है टीथ की एनिमल के, तो उसकी मिल्किंग सबसे पहले करते हैं। और मिल्किंग करने का मतलब ये कि हमें मिल्क को क्या करना है, सिर्फ निकालना है, हमें मतलब उसके टीथ को खींचना नहीं है, हमें बस जस्ट क्या करना है, ड्रान करना है ताकि मिल्क निकल जाए। है? अगर हम खींचते हैं, अननोन है, अनस्किल्ड पर्सन है, वो सोचेगा नहीं खींचने से निकल जाएगा, तो नहीं, वो उनके टीथ में इंजुरी हो जाएगी और मिल्क नहीं निकलेगा। तो एक प्रॉपर प्रोसेस है, क्रॉस वाइज पहले निकालते हैं, then फिर फोर जो टीथ होते हैं उनको एक साथ निकालते हैं और हाइंड टीथ होते हैं उनको एक साथ निकालते हैं। क्लियर। अब बात करते हैं स्ट्रिप कप की। अब जैसे मैंने बात की कि जो डिस्टिंक्ट टाइप का होता है उसमें पहले निकालते हैं, तो यहाँ पे स्ट्रिप कप कप क्या काम करता है, स्ट्रिप कप के अंदर देखो इस टाइप का कप होता है और यहाँ पे जो चारों तरफ एक तो ये प्लेट लगी है, एक इस तरफ प्लेट लगी है, एक इस तरफ प्लेट लगी है और एक इस तरफ लगी है, चार प्लेट लगी हुई होती है। चार प्लेट क्यों लगी होती है, क्योंकि चार टीथ है। ठीक है, हर एक प्लेट में जैसे मान लो फर्स्ट टीथ की दो से तीन फ्यू ड्रॉप्स बोल सकते हैं हम, फ्यू ड्रॉप्स जो है यहाँ पे पहली प्लेट के अंदर पहले टीथ, फर्स्ट टीथ की, ड्रॉप यहाँ पे डालते हैं, ठीक है। सेकेंड प्लेट में सेकेंड टीथ की कुछ ड्रॉप्स डालते हैं, ऐसे ही थर्ड में डालेंगे और फोर्थ में डालेंगे। क्यों डालते हैं? चारों टीथ की, चारों अलग अलग जो थन है एनिमल के हैं या टीथ है, उनमें अलग अलग ड्रॉप्स यहाँ पे डाली जाती है। क्यों डाली जाती है कि अगर उस मिल्क के अंदर कोई भी डिफिशियंसी हो, मान लो उसका कलर चेंज हो गया है या उसकी कंसिस्टेंसी सही नहीं है, है ना, कुछ भी अगर उसके अंदर प्रॉब्लम्स आ रही है, टेस्टाइसिस मेस्टाइसिस की प्रॉब्लम आती है, थनैला रोग की प्रॉब्लम्स आती है, तो उस मिल्क के अंदर हम क्या करेंगे, देख पाएंगे। तो कुछ अगर मान लो कुछ मिल्क की क्वालिटी खराब है, उसका कलर चेंज आ रहा है, कुछ भी आ रहा है, तो उससे हमें पता चल जाएगा। तो इसलिए स्ट्रिप कप यूज करते हैं इनिशियल दूध को निकालने के लिए। इनिशियल दूध मतलब कि तीन चार बूंदे निकालते हैं हर एक टीथ से, ताकि पता चल जाए कि दूध सही है या नहीं है। उसके बाद जो है दूध मिल्किंग की जाती है, ठीक है। अगर कुछ प्रॉब्लम होती है तो फिर हम क्या करते हैं, रिकमेंड करते हैं डॉक्टर को, ठीक है। वही लिखा है कि एक डिवाइस है जिसके अंदर क्या होती है, सर्कुलर प्लेट्स होती है, चार four circular plate for each quarter. Each quarter में क्या होता है, चार सर्कुलर प्लेट लगी होती है। Which has the quantity of milk. Normally first few strip of milk are drawn in the respect, uh, respective cir circles to access the physiological status of the udder. If there is any change in color या consistency appearance. तो वही बोला है कि क्या है, इसका यूज किस लिए करते हैं कि कुछ ड्रॉप्स हम लेते हैं मिल्क की, अगर उस मिल्क के अंदर कोई कंसिस्टेंसी में चेंजेस आ रहा है या उसके कलर में चेंजेस आ रहा है तो हम उसको आइडेंटिफाई कर पाते हैं। क्लियर है कि कुछ एनिमल बीमार तो नहीं है या फिर कोई थनैला रोग तो नहीं है, इस तरीके से तो उसका उसमें स्ट्रिप कप का यूज किया जाता है। <coughs> सॉरी। अब जैसे हैंड मिल्किंग की बात की, चार मेथड होती है, फिस्टिंग, नकलिंग, स्ट्रिपिंग और फुल हैंड। वैसे मशीन मिल्किंग होता है, तो वन बाय वन डिटेल इसका करते हैं क्या होता है। देखो सबसे पहले बात करते हैं फिस्टिंग की। डायग्राम से क्लियरली समझ में आएगा, I think आपको डायग्राम क्लियरली दिख रहा होगा। ओके ठीक है, विजिबिलिटी ठीक है। अब यहाँ पे देखो फिस्टिंग का मतलब क्या होता है, अगर ये ठीक है टीथ है तो यहाँ पे ये जो हमारा थंब होता है और ये उंगली होती है, तर्जनी जिसको बोलते हैं, इससे हमें इसको क्या करना है, ऐसे रिंग बना के पकड़ना है, ठीक है। ऐसे पकड़ा हुआ, ये रिंग बना के पकड़ा हुआ, तो यहाँ पे क्या बन जाती है, एक सर्कुलर रिंग बना के हम पकड़ते हैं हैंड से इसको ऐसे, जैसे कि आपको डायग्राम में दिख रहा है। ये हो गया इसका थंब और ये तर्जनी वाली उंगली, इसको इसको रिंग बना के ऐसे पकड़ते हैं, ठीक है। रिंग बना के पकड़ने से क्या होता है कि जो मिल्क है वो वापस ऊपर नहीं जाएगा, क्योंकि यहाँ पे प्रेस हो जाएगा तो जो मिल्क है वापस क्या होगा, ऊपर की तरफ नहीं जाएगा, ठीक है। ऊपर की तरफ नहीं जाएगा तो क्या होगा, इजीली मिल्क को हम निकाल पाएंगे या ड्रान कर पाएंगे, ठीक। अब ये उंगलियों का क्या काम है, जब इसको हम इस तरीके से पकड़ते हैं सर्कुलर रिंग बना के और ये हल्का सा उंगली से प्रेस करते हैं तो मिल्क जो है निकल जाता है, ठीक है। इसको बोलते हैं fisting. In this method the whole teat is held first with the thumb, पहले थंब से पकड़ते हैं, index finger encircling the base of the teeth. तो ये जो बेस है यहाँ पे, ये बेस है, थंब से हम पकड़ते हैं और फिर क्या करते हैं, जो फिंगर से इसको सर्कल बना लेते हैं, मतलब उसके रिंग बना लेते हैं, ठीक है। The base of the teeth is close by the ring, ठीक है, रिंग से हमने उसको क्या कर लिया, क्लोज कर लिया। रिंग से क्लोज करने से and form by the finger, और फिंगर फिंगर के द्वारा और ये अंगूठे के द्वारा हमने क्या बना लिया, रिंग बना ली। रिंग बना के उसको क्या कर लिया, क्लोज कर लिया। क्लोज करने से क्या होगा कि वो milk that trapped in the teat canal can not slip back into the gland cistern. तो वो क्या होगा, वहीं पे ट्रैप्ड हो जाएगा, मतलब कि वहीं पे रुक जाएगा, वापस ऊपर की तरफ जो है मिल्क वापस नहीं जाएगा, वो उसके टीथ के कैनाल में ही रहेगा। It is the best method, मतलब ये मेथड किसके लिए, हैंड मिल्किंग में बेस्ट है, लेकिन किनके लिए, जो मिलकर नकलिंग मेथड यूज करते हैं उनके लिए बेस्ट मानी जाती है, ठीक है। नकलिंग मेथड में एनिमल को इंजुरी हो जाती है, तो उसके लिए ये बेस्ट है कि आप ऐसा क्या बना लो, एक रिंग बना लो, रिंग बनाने के बाद उंगली से ऐसा इसको ट्रैप कर लो। ट्रैप करोगे तो क्या होगा, मिल्क जो है यहाँ से वापस ऊपर नहीं जाएगा, नीचे की तरफ आना शुरू हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट है नकलिंग मेथड। नकलिंग मेथड में क्या होता है कि इस अंगूठे को फोल्ड कर लिया जाता है, उंगली तो सेम वैसे ही रहेगी, इस अंगूठे को जैसे हम सिक्का उछालते तो इस तरह से फोल्ड कर लेते हैं ना, अंगूठे को इस तरीके से फोल्ड कर लेना, इस फोल्ड करके इसको इस तरीके से दबाया जाता है, जैसे मान लो ये तीत है, ठीक। अब यहाँ पे ये उंगलियां हो गई और अब ये अंगूठा है, इस तरीके से फोल्ड कर लिया जाता है। ये क्लियर है, किस तरीके से इस अंगूठे को इस तरीके से फोल्ड कर लेते हैं। अब इस तरीके से पुश करते हैं तो क्या होता है, मिल्क निकलना शुरू होता है। समझ में आ रहा है? इस तरीके से दोनों अंगूठे इस तरीके से फोल्ड कर लिए जाते हैं बस, और इस तरीके से मिल्किंग करते हैं। अब ये क्या होता है, इंजरियस होती है। इंजरियस क्यों होती है कि बार बार जब हम डेली इस नकल इस तरीके से अंगूठा फोल्ड करके यूज करते हैं ना, तो इनका जो तीथ होती है वहां पे गठाने पड़ जाती है, इसलिए कहा जाता है कि ये इसको अवॉइड किया जाता है। क्यों? क्योंकि ये इंजरियस होती है। क्या लिखा है, तो milkers tend to bend their thumb, वही है, बेंड, थंब को बेंड कर लेते हैं बस अगेंस्ट the teat canal, जो ये तीथ है, टीथ कैनाल है, अब इसके अगेंस्ट बेंड करके बस उस, उससे क्या करते हैं, ड्रैग करते हैं तो मिल्क निकलना शुरू हो जाता है। इंजूरियस मेथड है, जनरली यूज नहीं नहीं की जाती। स्ट्रिपिंग, अब ये स्ट्रिपिंग मेथड का यूज जनरली दो तरीके से किया जाता है, दो कारणों की वजह से किया जाता है। पहली चीज पहली चीज तो क्या हुआ, मान लो कि जो एनिमल है उसके तीत क्या अगर बहुत स्मॉल है, एनिमल के तीत क्या है, बहुत स्मॉल है, उसके लिए किया जाएगा। दूसरी चीज क्या है कि पूरा मिल्क निकालने के बाद जो लास्ट का मिल्क रह जाता है, लास्ट का मिल्क जो है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है निकालना, क्यों? क्योंकि उसके अंदर फैट जो है ज्यादा होता है। ठीक है, मिल्किंग निकालना जब हम शुरू करते हैं तो जो लास्ट का मिल्क होता है उसमें फैट कंटेंट ज्यादा होता है, फैट कंटेंट ज्यादा होने की वजह से वो अदर मेथड जैसे फुल हैंड मेथड उससे नहीं निकल पाता, तो हम क्या करते हैं, स्ट्रिपिंग मेथड, मतलब ये ये एक फिंगर और अंगूठे से इस तरीके से पकड़ के ऐसे ड्रैग किया जाता है, ये वाली फिंगर, ये वाला थंब, इस तरीके से ड्रैग किया जाता है, तो वो जो लास्ट वाला मिल्क है वो इजीली निकल जाता है। ये लिखा है, एक तो जो अगर स्मॉल टीथ है तो यूज करते हैं, normally practice toward the end of the milking order to evacuate the milk completely, मतलब पूरा मिल्क निकालने के लिए लास्ट में इसका यूज किया जाता है। Last drawn milk is called stripping which is rich in fat content. Stripping को बोलते हैं क्योंकि फेस्ट कंटेंट मतलब चुटकी का यूज करते हैं, चुटकी मेथड भी इसको बोलते हैं हिंदी में। लास्ट है full hand method. Full hand method का सीधा है भाई, ये फुल हैंड मेथड का मतलब है कि तीत कहाँ आएगा, इस पाम और उंगलियों के बीच में। यहाँ ये हमारा हाथ है और ये उंगलियां, अंगूठा तो रहेगा, ठीक है, ये पाम पे आएगा हाथ। अब ये उंगलियां जो है पाम से जब पुश होगी तो मिल्क निकलना शुरू होगा। यहाँ पे देखो ये अंगूठा तो भारी है, अब इस ये उंगलियों को हम किसके साथ, हमारे हैंड का जो पा, पाम है यहाँ, ठीक है, इसको इस तरीके से पुश करते हैं तो मिल्क निकलना शुरू हो जाता है। तो grasping the teat with all the five finger, पूरी फाइव फिंगर के साथ हम क्या करते हैं उसको पकड़ लेते हैं। प्रेसिंग अगेंस्ट the palm, अब पाम है, पाम के अगेंस्ट इसको प्रेस किया जाता है तो क्या हो जाता है, मिल्क निकलना शुरू हो जाता है, उसको बोलते हैं फुल हैंड मिल्किंग। और ये ही जो क्या है रिकमेंडेड मेथड है, रिकमेंडेड रिकमेंडेड मेथड, ठीक है, इंडियन स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग यही रिकमेंडेड मेथड है। इसके बाद स्ट्रिपिंग है, याद रखना। अब एक मशीन मिल्किंग क्या होता है, देखो मशीन मिल्किंग का मतलब सीधी सी बात है, इसको किस तरीके से डिजाइन किया गया है। जब काफ जो सकलिंग करता है, बच्चा जो नेचुरल मिल्किंग करता है, मतलब जो बच्चा अपनी माँ का दूध पीता है एनिमल का, सेम उसी कॉन्सेप्ट पर ये इसको बनाया गया है, सेम फैशन पे बनाया गया है। मतलब उसकी टंग, ठीक है, टंग कैसी है, डेंटल पैलेट्स कैसे हैं, जा मूवमेंट कैसे हो रहा है काउ का, उसी बेसिस पे इसको बनाया गया है। इसके लिए प्रेशर कितना रखा जाता है, केटल के लिए दो सौ बावन एम एम एच जी रखा जाता है और बफेलोस के लिए चार सौ एम एम एच जी रखा जाता है। और एक मिल्किंग मशीन जो है टेन एनिमल्स की मिल्किंग कर सकता है एक दिन के अंदर, ठीक है। इस फायदे बहुत सारे हैं, ठीक है। एक तो टाइम सेविंग होता है, एक साथ कई एनिमल्स की मिल्किंग हम कर सकते हैं। दूसरा, इसमें स्किल की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। इसके अगर बैटरी ऑपरेटेड हो तो इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक। तो कई सारे एडवांटेज है इसकी। नाउ अब यहाँ पे होता है एडल्ट्रेशन या एडल्ट्रेंट इन मिल्क, मतलब मिल्क के अंदर कुछ मिलावट होती है, ठीक है। मान लो किसी ने पानी मिला दिया है ना, किसी ने यूरिया मिला दिया, किसी ने किसी और एनिमल का दूध मिला दिया, है ना। क्यों मिलाते हैं? मिलाने का रीजन रहता है कि मान लो हमें फैट कंटेंट बढ़ाना है, एस एन एफ कंटेंट बढ़ाना है, ज़्यादा पैसा लेना है, या हमें ज़्यादा दूध बेचना है तो हम पानी ज़्यादा मिला देते हैं। तो इस तरीके की जो मिलावट है उनको पता लगाने के लिए ये एडल्ट्रेंट या क्या करते हैं, कुछ टेस्ट करते हैं। तो एडिशन या removal of legally prohibited substance, जो गवर्नमेंट ने बैन कर रखे हैं कि आप मिल्क के अंदर नहीं मिला सकते या मिल्क से नहीं निकाल सकते, ठीक है, with the view of increase quantity and reduce the quality to make extra profit. तो ज्यादा प्रॉफिट लेने के लिए हम क्या करते हैं, तो क्वांटिटी बढ़ा देते हैं या उसकी क्वालिटी खराब कर देते हैं। तो जो भी लीगली बैन है, प्रोहिबिटेड है, उनको आप मिला भी नहीं सकते और बाहर भी नहीं निकाल सकते। क्या हो सकता है, तो हम वाटर मिला देते हैं, फैट निकाल लेते हैं, स्टार्च मिला देते हैं, मिल्क पाउडर मिला देते हैं, कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट मिला देते हैं, यूरिया मिला देते हैं, ठीक है, किसी और एनिमल का मिल्क मिला देते हैं। तो उनको हम डिटेक्ट कैसे करेंगे, पता कैसे करेंगे, तो उसके लिए कुछ टेस्ट होते हैं, ठीक है। कुछ एडल्ट्रेंट जैसे वाटर हो गया, साल्ट हो गया, शुगर, वीट हो गया, स्टार्च हो गया, वॉशिंग सोडा हो गया, फॉर्मेलिन हो गया, यूरिया हो गया, हाइड्रोजन पेरोक्साइड हो गया, ये जो है एडल्ट्रेंट मिलाए जाते हैं। कुछ जो है वॉल्यूम इंक्रीज करने के लिए, एस एन एफ कंटेंट बढ़ाने के लिए मिल्क के अंदर मिलाया जाता है। कुछ प्रिजर्वेटिव मिलाए जाते हैं सेल्फ लाइफ को बढ़ाने के लिए। तो उनको डिटेक्ट कैसे करेंगे, तो कुछ इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे होते हैं, बट मैं तीन चार ही यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो इंपॉर्टेंट है। जैसे डिटेक्शन ऑफ वाटर, वाटर को कैसे डिटेक्ट करेंगे, पानी के अंदर अगर पानी मिलाया हुआ है, ज्यादा पानी मिलाया तो कैसे डिटेक्ट करेंगे। देखो पानी मिलाया पता पता करने के लिए टेस्ट क्या करते हैं, यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट टेस्ट करते हैं। इसका क्या टेस्ट करते हैं, freezing point. Normal freezing point कितना होता है, नॉर्मल जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो point five five degree Celsius होता है, ठीक है, फ्रीजिंग पॉइंट। अब यहाँ पे परसेंटेज ऑफ वाटर अगर हमें चेक करना है, क्या परसेंटेज ऑफ वाटर अगर चेक करना है तो क्या करते हैं, यहाँ पे point five five degree Celsius जो है क्या है, फ्रीजिंग पॉइंट है, माइनस एक्स। अब यहाँ पे एक्स क्या है, एक्स जो है डिप्रेशन है, डिप्रेशन मतलब फ्रीजिंग डिप्रेशन। क्या है, फ्रीजिंग डिप्रेशन। फ्रीजिंग डिप्रेशन का क्या मतलब है, अगर पानी मिलाया होगा तो क्या होगा, कुछ ना कुछ जो उसका जो फ्रीजिंग पॉइंट है या फ्रीजिंग है लेवल है वो क्या होगा, कम होगा, उसका जो फ्रीजिंग टेम्परेचर है वो कम हो जाएगा, उसमें चेंजेस आएगा। और अपॉन में वापस फ्रीजिंग पॉइंट इंटू हंड्रेड, ये फार्मूला यूज करते हैं, जिससे क्या होता है वाटर का परसेंटेज हम निकाल पाते हैं, कितना परसेंट जो है वाटर है मिल्क के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है rosolic acid test. Rosolic acid test का क्या मतलब है, देखो रोसेलिक एसिड टेस्ट किया जाता है, क्या टेस्ट करने के लिए किया जाता है, अगर मिल्क के अंदर क्या हो, sodium carbonate, bicarbonate, sodium hydroxide, इनका टेस्ट करने के लिए रोसेलिक एसिड टेस्ट करते हैं। देखो कैसे करते हैं। अब क्या होता है, जनरली इसमें अल्कोहल यूज करते हैं। अल्कोहल कितना, वन परसेंट रोसेलिक एसिड वाला, रोसेलिक एसिड सॉल्यूशन वाला, वन परसेंट रोसेलिक एसिड वाला क्या करते हैं, यहाँ पे अल्कोहल यूज करते हैं। उसके कितनी, फोर ड्रॉप्स, फोर ड्रॉप्स किसमें अंदर, मिल्क के अंदर मिलाते हैं। कितनी, फोर ड्रॉप्स जो है मिल्क के अंदर मिलाई जाती है। रोसेलिक एसिड से बना हुआ वन परसेंट अल्कोहल यूज करते हैं, मिल्क के अंदर उसकी चार ड्रॉप डाली जाती है। अगर पिंक कलर आता है, अगर पिंक कलर आता है मतलब उसमें क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, अगर पिंक कलर आता है तो, ठीक है। और अगर रोज रेड कलर आता है, अगर ये डालने पर, रोसेलिक एसिड डालने पर, अल्कोहल डालने पर दूध के अंदर पिंक कलर आता है तो इसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की मिलावट है। अगर रोज रेड कलर आता है मतलब उसमें क्या है, सोडियम कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट की मिलावट है, सोडियम कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट की मिलावट है अगर रोज रेड कलर अगर उसके अंदर आता है तो। क्लियर। और अगर मान लो ब्राउनिश कलर आता है, अगर क्या आ गया, ब्राउन कलर आ गया, ब्राउन कलर आ गया मतलब कि कोई मिलावट नहीं है, प्योर मिल्क है, ठीक है। ये रोसेलिक टेस्ट के अंदर ये टेस्ट किया जाता है। अब यूरिया का डिटेक्शन करना है कि यूरिया को कैसे डिटेक्ट करोगे, तो यूरिया को डिटेक्ट करने के लिए कुछ नहीं करते, टू एम एल क्या लेते हैं, मिल्क, क्या लेते हैं, टू एम एल मिल्क लेते हैं, प्लस उसमें two M L two M L क्या मिलाते हैं, P methyl amino, two methyl amino benzaldehyde, benzaldehyde मिलाते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, अगर कलर, इसका अगर कलर, इसका अगर कलर क्या हो गया, येलो, मिल्क का कलर अगर येलो होगा मतलब उसमें क्या है, यूरिया मिला हुआ है, ठीक है। अगर कलर येलो आ गया मतलब यूरिया मिला हुआ है। और अगर पिंक कलर आ गया, ठीक है, और अगर क्या आया, पिंक कलर आया मतलब कि वो प्योर मिल्क है। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया। अब detection of buffalo milk in cow, अगर काउ का दूध है उसमें अगर बफेलो का, भैंस का दूध मिला हुआ तो कैसे पता करेंगे, तो ये तो मैंने अभी टेलीग्राम के अंदर टेस्ट में पूछा था, इसके लिए हम हंसा टेस्ट यूज करते हैं, ठीक है। इतना ही बस याद रखना, इसके अंदर इसके अंदर हंसा टेस्ट यूज किया जाता है, ठीक है। इसमें one point one is to four is to में रेशियो और मिल्क लिया जाता है। जो सस्पेक्टेड मिल्क है तो वन परसेंट जैसे सस्पेक्टेड मिल्क ले लिया तो चार परसेंट वाटर ले लिया जाता था, और क्या करते हैं इसको इंजेक्ट करते हैं बफेलो मिल्क के अंदर, ठीक है, तो उस तरीके से किया जाता है। पर क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि काउ का मिल्क है, अगर उसमें हमें बफेलो का मिल्क टेस्ट करना है तो कौन सा टेस्ट यूज करते हैं, तो हंसा टेस्ट यूज करते हैं। तो ये चार मेजर टेस्ट है और यही इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब कुछ मिल्क फैक्ट की बात करते हैं। वर्ल्ड मिल्क डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो फर्स्ट जून को सेलिब्रेट किया जाता है। टेलीग्राम में भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। नेशनल मिल्क डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो छब्बीस नवंबर को किया जाता है। उस दिन हमारे जो मिल्क मैन है इंडिया के, उनका बर्थडे है, वर्गीस कुरियन साहब का, ठीक है। कंप्लीट मिल्किंग जो है पांच से सात मिनट में हो जाती है, डिस्कस कर चुके हैं। It has been observed and proved that three times अगर मिल्किंग करते हैं तो दस से पंद्रह परसेंट यील्ड बढ़ जाती है, ये भी डिस्कस कर लिया है। व्हाइट रेवोल्यूशन, उसको हम ऑपरेशन फ्लड भी कहते हैं, कब लॉन्च हुआ था, उन्नीस सौ सत्तर में, तीन फेज में चला था ये, ठीक है। तीन फेज कब थे, उन्नीस सौ सत्तर से अब उन्नीस सौ अस्सी, फिर उन्नीस सौ इक्यासी से उन्नीस सौ छियासी, और उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस सौ छियानवे, ये तीन फेज में चला था। उन्नीस सौ छियानवे के बाद क्यों नहीं चला? तो भाई उन्नीस सौ छियानवे के बाद हम फर्स्ट रैंक पे पहुंच गए, है ना। उन्नीस सौ छियानवे के बाद हम क्या हो गए, इंडिया फर्स्ट रैंक पे पहुंच गया। उसके बाद ऑपरेशन फ्लड चलाने की जरूरत ही नहीं पड़ी, ठीक है। Then recommended method of milking, full hand milking and followed by stripping. तो कौन सी मेथड रिकमेंडेड है? तो फुल हैंड मेथड रिकमेंडेड है, then उसके बाद stripping. Pressure in hand milking, hand milking में कितना प्रेशर रखते हैं? तो तीन सौ दस M M H G pressure रखा जाता है। मशीन मिल्किंग में ज्यादा रखा जाता है, उसमें पाँच सौ के समथिंग रखा, चार सौ के समथिंग रखा जाता है। और हैंड मिल्किंग में कितना प्रेशर रखा जाता है? तीन सौ दस एम एम एच जी रखा जाता है। कुछ फैक्ट है, टेलीग्राम में भी हमने डिस्कस किया है। तो ये डेयरी साइंस जो है हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। कुछ और अगर कुछ चीजें रह गई होगी तो वो हम किस में क्वेश्चन फॉर्म में या आपके टेस्ट के अंदर पूछ ली जाएगी, ठीक है। Thank you very much.